Hey guys, this is Vishal and welcome to my YouTube channel. ये YouTube channel पे आपको stock market के बारे में एकदम बेसिक से लेके एडवांस से लेके इंप्लीमेंटेशन तक सारी चीजें सिखाई जाएगी। सो, ये जो video है, ये video में आप सारी चीजें एक साथ देख सकते हो, लेकिन इसको ऐसे ही ट्रेन में, बस में मत देखना। इसको एक साथ बैठ के, नोटबुक लेके, पेन पेपर लेके और बराबर से नोट डाउन करके सारे वीडियोस को अगर एक साथ बराबर से देखोगे तो आपका बेसिक्स एकदम क्लियर हो जाएगा। Stock market क्या है, टेक्निकल क्या है, फंडामेंटल क्या है, RSI क्या होता है, कैंडलस्टिक पैटर्न क्या है, Moving Average क्या है, और उसके बाद trading strategies, फ्यूचर क्या है, ऑप्शन क्या है, और उसके बाद इंप्लीमेंटेशन स्ट्रैटेजी, कहाँ खरीदना है, कहाँ बेचना है, उसके बाद risk management कि कितना लेना है, कितना बेचना है, कहाँ रिस्क, कहाँ स्टॉप लॉस लगाना चाहिए, किस तरह के स्टॉप लॉसेस होते हैं, और ये सारी चीजें ये पूरे एक video में, it's like a whole course. So watch it with concentration, focus, take notes and start your investing journey right now. So enjoy the training. आज का टॉपिक है Types of Trend. ये Trend क्या होता है और कौन से कौन से तरह के Trends होते हैं मार्केट में और हम उसको कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं और उससे कैसे ट्रेड लेना चाहिए। तो basically there are three trends, तीन ही Trend होते हैं, एक अप Trend, एक डाउन Trend और एक साइडवेज Trend. तो अप Trend किसको बोलते हैं, let's see that. It's basically called higher top higher bottom. मतलब आप देखोगे कि मार्केट ऊपर जाता है, फिर थोड़ा नीचे आएगा और नया हाई बनाया। सो इसने पहले से नया हाई बनाया, दैट्स इसको, उसको बोलते हैं हायर टॉप, पहले से ऊपर है। फिर हायर बॉटम, फिर higher top, higher top, higher bottom, that's what we call. ना अगर ये सौ रुपया है और ऊपर डेढ़ सौ तक जाता है और थोड़ा सा नीचे आएगा, समझो वन ट्वेंटी फाइव, ये हाइपोथेटिकल एग्जाम्पल है, सवा सौ लेके ढाई, वापस दो सौ, फिर वापस पौने दो सौ, ढाई सौ, सवा दो सौ, तीन सौ, दो सौ पचहत्तर, ये खाली एग्जाम्पल की तरफ से दिखाया है। अब ये जब बॉटम भी हायर है, टॉप भी हायर है, उसका मतलब क्या है कि मार्केट में तेजी है और लोग महंगा खरीदने के लिए तैयार है। उसका क्या मतलब है कि जिसने यहाँ पे सौ में खरीदा और जिसने यहाँ पे सौ में बेचा और जिसने यहाँ पे कुछ नहीं किया, जब डेढ़ सौ हुआ तो जिसने खरीदा उसको प्रॉफिट हो रहा है, जिसने बेचा उसको लॉस हो रहा है। और जब नीचे आता है वापस तो जो लॉस हो रहा है वो काटेगा अपना पोजीशन, और जो जिसने नहीं खरीदा था वो सोचेगा मुझे चांस मिला है। अब वो सोचता है कि मैं सौ तक नहीं रुकता हूं क्योंकि मार्केट बुलिश है, मैं सवा सौ में लेने को तैयार हूं। मतलब you are paying a premium, आप एक चीज का प्रीमियम देने के लिए तैयार हो, इसीलिए उसको बोलते हैं तेजी, राइट। अब ये लाइफ टाइम नहीं चलेगा, कहीं ना कहीं तो एंड होगा, और जैसे ही एंड होगा ये जो पैटर्न है, ये जो सीक्वेंस है हायर टॉप हायर बॉटम की, वो चेंज होके हो जाएगी लोअर टॉप लोअर बॉटम, और तब Trend नीचे की तरफ होगा। सो ये अप Trend जहां पे भी आप देखो, इसको आप डेली चार्ट पे भी देख सकते हो, वीकली चार्ट पे भी देख सकते हो, मंथली चार्ट पे भी देख सकते हो, पांच मिनट के चार्ट पे भी देख सकते हो। आप कौन से तरह का trading करते हो उसके ऊपर डिपेंड करता है। और ऐसा भी हो सकता है कि डेली चार्ट में अप Trend है बट वीकली चार्ट में डाउन Trend है। तब जाके आपको डिसाइड करना है कि मुझे कौन से तरह का ट्रेड है, मैं कौन से तरह का trader हूं, मैं शॉर्ट टर्म trader हूं या लॉन्ग टर्म trader हूं या मीडियम टर्म trader हूं। अब देखते हैं कि ये अप Trend के बाद डाउन Trend कैसे होता है।
Higher top higher bottom, right. So ये आपके लिए स्पेशल, uh, चल रहा है ये हिंदी चैनल पे। So lower top lower bottom, जब मार्केट नीचे की तरफ नया लो और लोअर बॉटम और लोअर टॉप बनाता है, जैसे यहाँ से 300, 250, पौने तीन सौ, दो सौ, सवा दो सौ, डेढ़ सौ, पौने दो सौ, सौ। सो ये जो है, ये जो सीक्वेंस है, मतलब हर बार मार्केट लोअर टॉप बना रहा है। मतलब क्या है कि स-, मुझे लगता नहीं है कि ये फिर से ऊपर आएगा, मैं उसको नीचे के भाव में बेचने के लिए तैयार हूं। तो हमने, अ, अप ट्रेंड में क्या वर्ड यूज किया था? प्रीमियम, महँगा खरीद रहे। अब डाउन ट्रेंड में क्या वर्ड यूज कर रहे? डिस्काउंट, मैं सस्ता बेचने को तैयार हूं, मुझे खाली स्टॉक से निकलना है। और ये कब होता है? जब मार्केट बेरिश है। अब ये चीज फंडामेंटल इसके अंदर इंक्लूडेड है, मतलब हम कुछ भी मार्केट में खराबी है, कुछ भी स्टॉक में कुछ फंडामेंटली इश्यू है, उसका मैनेजमेंट है, उसका प्रोडक्ट है या उसका, अ, सेल्स है, जो भी है, हमको वो देखना नहीं है। हमको चार्ट से पता चल रहा है कि कुछ तो गड़बड़ है, right. So this is very very simple. ये मार्केट का एबीसी है, ये टेक्निकल एनालिसिस का एबीसी है। अगर आपको खाली ये समझ में आ गया तो भी काफी है, तो आप सही दिशा में जा रहे हो, राइट। हमारा जो एक, एक साल का प्रोग्राम है ट्रेडर इन मी, उसमें हमारी जो सबसे मेन सिस्टम है trading system, trend following, वो है टॉप बॉटम, और टॉप बॉटम यही है। इसके अंदर हमने कुछ ऐड रूल्स ऐड कर दिए हैं, बस इसी को ट्रेड करना है। और ये अगर आप कर रहे हो तो आप सही दिशा में जा रहे हो। अगर मार्केट या तो ऊपर या तो नीचे या तो साइडवेज जाएगा। साइडवेज ट्रेंड कैसे दिखेगा आप देखोगे, ये lower top lower bottom. Sideways में क्या होगा, सेम टॉप सेम बॉटम, वही लेवल पे सपोर्ट Resistance सपोर्ट Resistance की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे आपको पैसा नहीं बनेगा जब आप ट्रेंडिंग ट्रेड करते हो, आपका लॉस हो सकता है, या फिर आप सपोर्ट Resistance पे यहाँ पे बाय करके यहाँ पे सेल करो, यहाँ पे शॉर्ट करके यहाँ पे बाय करो, या फिर इसको टोटली अवॉइड कर सकते हो। जैसे आपको पता चलेगा, एक दो के बाद पता चल गया कि साइडवेज है, कि ना, ना ही नया हाई बन रहा है ना ही नया लो बन रहा है, तो हायर टॉप भी नहीं है, हायर बॉटम भी नहीं है, लोअर टॉप भी नहीं, लोअर बॉटम भी नहीं है, सेम टॉप सेम बॉटम है, राइट। इसलिए इसको बोलते हैं साइडवेज। सो ये तीन तरह के Trends है। एक बार आपको ये देखना आ गया चार्ट्स पे तो आपको बहुत ही आसानी से ट्रेड करना आ जाएगा। और कोई भी चार्ट पे आप फिर आप गोल्ड का लो या सिल्वर का लो या कॉपर का लो या निफ्टी का लो, बैंक निफ्टी का लो या स्टेट बैंक का लो या यूएस मार्केट्स में या यूके मार्केट्स में या एशियन मार्केट्स में या क्रिप्टो करेंसी में भी देख सकते हो। तो दिस इज द बेसिक। आज का टॉपिक है सपोर्ट और Resistance. ये सपोर्ट क्या होता है, Resistance क्या होता है और ये कैसे काम करता है मार्केट में और इसका कैसे फायदा उठा सकते हैं हम, वो देखेंगे आज के एपिसोड में। बहुत सिंपल है, बहुत बहुत ही पावरफुल है। So let's talk about support. Support एक ऐसी लेवल है जहां पे मार्केट बार बार आके बाउंस होता है, बाउंस होता है, मतलब वो लेवल पे डिमांड एरिया है, वहां पे, वहां पे सप्लाई खत्म हो रहा है, वहां पे डिमांड बढ़ रहा है, लोग बाय करना चाहते हैं, वो लेवल के नीचे जाता नहीं है और वो सपोर्ट, उसको बोलते हैं support, right. So this is very very important. आप अगर सपोर्ट्स को ड्रॉ करके रखो तो पांच साल बाद, दस साल बाद भी वही सपोर्ट पे आके सपोर्ट लेके बाउंस होता है स्टॉक। तो इसलिए सपोर्ट Resistance बहुत इंपॉर्टेंट है। तो कुछ एग्जांपल्स देखेंगे, सपोर्ट जानने से हमको क्या फायदा होगा।
पहले तो हम अपना लॉन्ग पोजीशन क्रिएट कर सकते हैं, अगर मुझे, मुझे लगता है कि यहाँ से ऊपर जाएगा तो मैं बाय कर सकता हूँ, राइट। दूसरा क्या हो सकता है कि मैं अपना स्टॉप लॉस डाल सकता हूँ कि अगर सपोर्ट टूट गया तो मैं एग्जिट कर दूंगा। और अगर मेरे पास शॉर्ट ट्रेड्स है, मेरे पास मैं ऑलरेडी मार्केट में शॉर्ट हूँ और मुझे मालूम है कि ये सपोर्ट है, तो मैं वहां से अपना शॉर्ट कवर कर सकता हूँ। तो ये तीन चीज मैं कर सकता हूँ अगर मुझे मालूम है सपोर्ट क्या है, राइट। और जब इंपॉर्टेंट सपोर्ट टूट जाता है तब पता चलता है कि मार्केट और भी खराब है और वो डिक्लाइन स्टेज पे आ गया है और उसमें और रिवर्सल हो सकता है। सो सपोर्ट जानना बहुत जरूरी है, चाहे, चाहे वो सपोर्ट का काम करे या सपोर्ट ब्रेक कर दे, हमको बहुत सारे सिग्नल मिल सकते हैं मार्केट से। तो चलिए देखते हैं कुछ, अ, एग्जाम्पल जहां पे आप देख रहे हो कि एक ही लेवल को एक बार, दो बार, तीन बार टेस्ट किया, फिर थोड़ा ऊपर जाने के बाद फिर से एक बार, दो बार, तीन बार, तो सपोर्ट जोन धीरे धीरे सपोर्ट ऊपर आ गया। तो इसका मतलब क्या है कि ये बुलिश है, राइट। और अगर मुझे पता है कि ये सपोर्ट है, यहाँ पे वापस सपोर्ट है, यहाँ पे वापस सपोर्ट है, तो अब मुझे सिग्नल मिलता है कैंडल स्टिक से, प्राइस एक्शन। मुझे सिग्नल मिल सकता है मोमेंटम से, RSI से, मुझे सिग्नल मिल सकता है वॉलेटिलिटी से, बॉलिंजर बैंड से। ये सारे एडिशनल टूल्स है। मेन तो मार्केट ही है, मेन तो प्राइस ही है, और उसके साथ अगर ये टूल्स को ऐड कर दिया तो मुझे यहाँ से अच्छे ट्रेड्स मिलना शुरू हो सकते हैं। तो support rise, support is a very important thing. Now look at this, कितने तीन तीन महीने के बाद भी वही सपोर्ट पे काम कर रहा है। तो अगर मुझे ये पता है कि ये सपोर्ट है और वहां पे मुझे सिग्नल भी मिलता है और वहां पे मैं कैंडलस्टिक भी देखता हूं और वॉल्यूम भी देखता हूं, मोमेंटम भी देखता हूं, तो मैं एक लो रिस्क ट्रेड ले रहा हूं। लो रिस्क मतलब क्या है, मैंने अगर यहाँ पे कहीं पे खरीदा तो मेरा स्टॉप लॉस उसके नीचे ही है, छोटा सा रिस्क, और सामने जो रिवॉर्ड है, रिवॉर्ड है इतना बड़ा है। So that is called high risk reward trade, मतलब low risk high reward trade, जहां पे रिस्क छोटा one is to five, one is to seven, एक रुपया जाएगा या पांच रुपया कमाएंगे। और ऐसे ट्रेड हमने किए और फिर हम खाली पचास टका ट्रेड में भी सही होंगे तो भी हम पैसा बनाएंगे, क्योंकि हमारा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो सही है, राइट। अगर आप ये वीडियो से कुछ सीख रहे हो और समझ में आ रहा है तो आप नीचे कमेंट्स में डालोगे कि आपको ये सीरीज अच्छा लग रहा है कि नहीं लग रहा है, ठीक है। और ये और भी सपोर्ट का काम, ये खाली बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मैंने जब शुरू किया था, it's like अभी तो बहुत साल हो गए, 1996 में ट्रेडिंग शुरू किया था, 2001-2 से चार्ट देखना शुरू कर दिया और तब से सपोर्ट Resistance ड्रॉ कर रहे हैं। आज अभी 20 साल के ऊपर ड्रॉ करना हो गया, 25 साल के ऊपर ट्रेड हो गया, 14-15 साल से सिखा रहे हैं। तो जितना ज्यादा आप ड्रॉ करोगे, जितना ज्यादा आप चार्ट्स देखोगे, उतना आपकी, आपकी प्रैक्टिस बढ़ती जाएगी और फिर आप बिना देखे भी पता चल सकता है, बिना ड्रॉ किए भी पता चल सकता है कि यहाँ पे सपोर्ट है, राइट। सो उतना प्रैक्टिस चाहिए। मैं हमेशा बताता हूँ हमारे वीडियो में, अगर आपको एक अच्छा टेक्निकल एनालिस्ट बनना है, अच्छा एनालिस्ट बनना है, तो आपको रोज के 100 चार्ट देखने हैं, 100 चार्ट, और एक साल करोगे और सिंपल सिंपल चीज देखोगे, सपोर्ट Resistance RSI, तो आपका एनालिसिस एक अलग लेवल पे चला जाएगा एक साल के अंदर, ठीक है। सो ये सपोर्ट, बहुत सारे एग्जाम्पल्स आपको पता चलेगा। आप डेली चार्ट पे सपोर्ट ड्रॉ कर सकते हो, वीकली पे भी, मंथली पे भी, आवरली पे भी, 15 मिनट पे। अब डेली का सपोर्ट है मतलब डेली के लिए अच्छा है, शॉर्ट टर्म trading के लिए। अगर मंथली का सपोर्ट है तो वो लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा है, क्योंकि वो मंथली वहां से बाउंस होगा तो कुछ महीनों तक ऊपर जा सकता है, right. Same thing again and again, you can draw supports and resistance. ना यहाँ पे देखो कि एक सपोर्ट ब्रेक कर दिया है, ये सपोर्ट ब्रेक हो गया, एक बार, दो बार, ऑलमोस्ट तीन बार, चार बार और पांचवी बार में उसने ब्रेक कर दिया, मतलब अब ये ट्रेंड खराब है। तो मैं यहाँ पे अपना लॉन्ग निकाल के शॉर्ट करने की कोशिश करूंगा क्योंकि अब ये ट्रेंड वीक हो चुका है। सो सपोर्ट ब्रेक हो गया। अब जब एक बार सपोर्ट ब्रेक हो जाता है तो वही वापस ऊपर की तरफ Resistance बन जाता है, उसको बोलते हैं रोल रिवर्सल। आगे बात करेंगे। देखिए यहाँ पे सपोर्ट ब्रेक हो चुका है और, और एक डाउन ट्रेंड में चला गया मार्केट, राइट। अब बात करेंगे Resistance की। Resistance क्या होता है? जहां से मार्केट को सप्लाई मिलता है, सेलिंग प्रेशर आ रहा है, बार बार वहां से मार्केट टर्न मार रहा है। और ये Resistance का क्या काम है? आपको अगर Resistance पता है तो आप क्या क्या चीज कर सकते हो, तीन चीज कर सकते हो। एक तो है आप शॉर्ट कर सकते हो, आप उसके ऊपर स्टॉप लॉस लगा सकते हो और अपनी लॉन्ग पोजीशंस को एग्जिट कर सकते हो कि भाई Resistance आ गया, मैं निकल रहा हूं, मुझे पोजीशन से निकलना है, right. So this are the three advantages of having a Resistance. Now और अगर Resistance क्रॉस हो गया मतलब मार्केट बहुत ही अच्छे ट्रेंड में है, अच्छे ब्रेकआउट जोन में है और नई ग्रोथ और अपसाइड पॉसिबिलिटीज बढ़ जाती है उसकी। तो देखते हैं यहाँ पे Resistance देखो, एक दो तीन और बाद में क्रॉस हो गया, राइट। तो तीन बार इसको बोलते हैं Resistance जोन। और अभी आप जब आप ट्रेड करते हो तो आपको पता चलेगा कि एक एक रुपए का Resistance नहीं देख सकते। अगर ये स्टॉक ही कुछ उन्नीस सौ रुपए का है तो मैं समझूंगा एक जोन होता है कभी उन्नीस सौ से उन्नीस सौ दस के बीच में। तो आप कभी पहले जब मैं नया था तो मतलब उन्नीस सौ का Resistance है, अगर उन्नीस सौ एक हो गया तो बाय कर लो, Resistance ब्रेक हो गया। वो that's a layman, that's a novice, but वो नए लोगों के लिए ठीक है। लेकिन एक बार समझ में आ गया कि ब्रेकआउट होने के लिए उन्नीस सौ दस, उन्नीस सौ बीस, उन्नीस सौ पचास भी होगा तो चलेगा, लेकिन ब्रेकआउट होना चाहिए बड़े वॉल्यूम के साथ, बड़े कैंडल के साथ, तब जाके मैं उसको खरीदूंगा। तो Resistance जोन एक बार आपको पता चल गया कि यहाँ पे Resistance है, यहाँ पे बेरिश कैंडल आएगा, बेरिश वॉल्यूम आएगा, कंफर्मेशन होगा, तो आप ये शॉर्ट ट्रेड कर सकते हो, right. You can keep drawing this examples again and again, one two three four. हर बार आपको एक ट्रेड मिलता है, छोटा सा रिस्क, अगेन आपको शॉर्ट करना है, यहाँ पे छोटा सा रिस्क और रिवॉर्ड बड़ा, छोटा सा रिस्क रिवॉर्ड बड़ा। Simple support resistance, simple trend line, simple moving average, simple RSI से ट्रेड करना जरूरी, और पैसा बनाना तो काम का है। अगर आपको बहुत कॉम्प्लिकेटेड एनालिस्ट बनना है, जो टीवी पे बात करते हैं complication, Elliott wave, Gann analysis और लंबी लंबी प्रिडिक्शन होती है दो हज़ार पच्चीस में, दो हज़ार पचास में कितना होगा and all that, that doesn't make sense. वो trading के लिए नहीं है, उससे पैसा नहीं बनता है, उससे खाली आप अच्छा लगता है कि हाँ इसको समझ में आता है, बट trading करने के लिए ये बहुत ही काफी है, सिंपल टूल्स, राइट। और, और भी Resistance आप बताते जाओगे, आप ड्रॉ करते जाओ चार्ट के बाद चार्ट, जैसे मैंने बताया सौ चार्ट रोज देखने, Resistance जोन और ये वायोलेशन ऑफ Resistance जोन, और उसके बाद वो ही उसको सपोर्ट बना के ऊपर जाता है। मतलब एक बार Resistance क्रॉस हो गया तो वही सपोर्ट बन जाएगा, उसको बोलते हैं रोल रिवर्सल। जैसे बेस्ट एग्जांपल क्या है, समझो ये मेरा ऑफिस है, यहाँ पे मैं दूसरे माले पे हूँ, राइट। तो ये जो फ्लोर है वो मेरा सपोर्ट है और जो सीलिंग है वो मेरा Resistance है। बट अगर मैं तीसरे माले पे गया तो जो सीलिंग, जो मेरा Resistance है वही उनका सपोर्ट बन जाएगा, और अगर मैं पहले माले पे गया तो मेरा जो सपोर्ट है वो उनका Resistance हो जाएगा। सेम तरह से सपोर्ट Resistance मार्केट में काम करते हैं, right. That's called role reversal of the market, right. So you can keep drawing this. Now यहाँ पे आप देखोगे कि ये Resistance था, उसको ब्रेक किया और उसको क्रॉस किया, उसके उसको सपोर्ट बनाया, that's what we call change in polarity. मैं भी इसका अलग एक एपिसोड करूंगा। ये जो था ये हम इसको बोलते हैं five star trade. Five star trade मतलब Resistance क्रॉस हुआ, फिर वापस उसी को सपोर्ट बनाया और फिर ऊपर गया। एकदम छोटा सा रिस्क और सामने बड़ा ट्रेड। ये मैंने आपको एक अच्छा ट्रेड सेटअप यहाँ पे सिखा दिया ये वाले video पे। आज का टॉपिक है Trendlines. So what are Trendlines? Trend line क्या होता है? ट्रेंड लाइन आप जैसे एक सपोर्ट बनाते हो, सपोर्ट लाइन हॉरिजॉन्टल लाइंस होता है, वैसे ट्रेंड लाइन एंगुलर लाइन होता है, ऊपर जाता है या नीचे जाता है। So trend lines are angled projection dynamic areas of support and Resistance. मतलब जैसे जैसे ऊपर जाएगा सपोर्ट बदलते जाएगा, ऊपर ऊपर जाता है, और या तो नीचे जाएगा तो Resistance बदलते जाएगा। और ट्रेंड लाइन में तीन इंपॉर्टेंट चीज है, आप ये ध्यान में रखो। सो पहला चीज है लेंथ, कितना लंबा ट्रेंड लाइन है, मतलब दो दिन का ट्रेंड लाइन है, दो हफ्ते का है, दो महीने का या दो साल का ट्रेंड लाइन है। तो जितना लंबा ट्रेंड लाइन होगा उतना ज्यादा बड़ा इंपैक्ट होगा, ट्रेंड चेंज होगा। दूसरा है number of time it has been touch, मतलब एक ही ट्रेंड लाइन पे कितनी बार सपोर्ट लिया है, दो बार, तीन बार, पांच बार, दस बार। तो जितना ज्यादा सपोर्ट लेगा उतना वो इंपॉर्टेंस बढ़ते जाएगा, और जैसे ही वो ट्रेंड लाइन ब्रेक होगा तो हम उसके ऊपर एक्शन ले सकते हैं। और तीसरा है उसका एंगल। अब आप देखोगे कि ट्रेंड लाइन ऐसा 45 डिग्रीज भी जा सकता है, ऐसा 70 डिग्रीज भी जा सकता है, क्योंकि जब मार्केट बहुत शार्पली ऊपर जाता है तो हम शार्प ट्रेंड लाइंस बनाएंगे। ये 45 डिग्री है स्टैंडर्ड ट्रेंड लाइन, और एक थोड़ा वीक भी हो सकता है जो शैलो ट्रेंड लाइंस। तो इसका एंगल भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आगे चलिए देखते हैं कि किसको कैसे यूज कर सकते हैं। और ट्रेंड लाइंस को ड्रॉ करने के लिए कम से कम दो पॉइंट चाहिए, एक और दो, तब जाके हम ट्रेंड लाइन बनाएंगे। तीसरी बार सपोर्ट लेगा, चौथी बार लेगा, तो ये हो गया स्टैंडर्ड ट्रेंड लाइन 45 डिग्री जैसा। जैसे ये ब्रेक होगा तो ट्रेंड चेंज हो सकता है। और इसी के ऊपर सपोर्ट का भी काम होता है, तो आपको बाय करना है तो ट्रेंड लाइन के सपोर्ट पे बाय भी कर सकते हैं, राइट। ये थोड़ा सा स्टीप हो गया, मतलब थोड़ा स्ट्रॉन्ग ट्रेंड हो गया, इसको भी यूज कर सकते हैं ट्रेंड लाइन के लिए। और ये एकदम ही स्टीप है जो एकदम परपेंडिकुलर मार्केट जाता है ना, तो ये हम ज्यादातर प्रॉफिट बुकिंग के लिए यूज करते हैं। जब एकदम शार्प ऊपर जाता है, जैसे एक परपेंडिकुलर लाइन है, तो उसमें क्या है कि वो, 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 वो लेवल ऑफ स्ट्रेंथ ज्यादा सस्टेन नहीं होता है, वो लेवल से मार्केट बहुत देर तक टिकता नहीं है। तो अगर आप उस, उस ट्रेंड में लॉन्ग हो तो आपको अगर एग्जिट करने के लिए वैसा शार्प ट्रेंड लाइन बना दिया जहां से आप एग्जिट कर सकते हो, मतलब sharp trend lines to book profit and shallow trend lines to go reverse, मतलब ट्रेंड चेंज। मतलब ये तोड़ने के बाद जरूरी नहीं है कि मार्केट जोर से नीचे जाएगा, लेकिन साइडवेज जा सकता है, लेकिन ये तोड़ने के बाद मार्केट नीचे जा सकता है, which is a shallow trend line. चलिए देखते हैं कुछ एग्जांपल्स। ये शैलो ट्रेंड लाइन है, यहाँ पे आप देख रहे हो एक दो तीन, और ये तीन साल का ट्रेंड लाइन है, मतलब 2017, 18, 19, 20। ये जोर, ये बहुत इंपॉर्टेंट ट्रेंड है। अगर, अगर फ्यू-, आगे फ्यूचर में कभी भी ये टूटता है, मतलब एक तीन चार साल का ट्रेंड टूट गया। अब इसी के अंदर छोटे-छोटे स्टीप ट्रेंड लाइन बना सकते हैं, जैसे यहाँ से प्रॉफिट बुक कर दिया, यहाँ से प्रॉफिट बुक कर लिया, तो छोटे-छोटे, सो छोटे trend lines to book profit, बड़े trend lines for the main trend, right. Look at this six year trend line working on the weekly chart पे चलता है, एक दो तीन, चार, पाँच, ऑलमोस्ट छह छह बार इसने सपोर्ट लिया। अब यहाँ से वो स्टीप हो गया, तो यहाँ से मैं और एक ट्रेंड लाइन बनाऊँगा जो स्टीप होगा, जो मुझे प्रॉफिट बुक में काम, प्रॉफिट बुकिंग में काम आएगा, राइट। और एक डेली चार्ट पे, तो मतलब ट्रेंड लाइंस आप डेली पे, वीकली पे, मंथली पे बना सकते हो, इंट्राडे में भी बन सकता है अगर डे ट्रेडर हो तो। चलिए देखते हैं आवरली चार्ट पे, ये डेली चार्ट पे है, यहाँ पे भी एक, दो और तीन आप देख रहे हो support trend lines. Trend line खाली प्रैक्टिस से ज्यादा हो, बेटर हो जाएगा। जनरली पूछते हैं कि कैंडल का सपोर्ट जो जो होता है शैडो, उसको भी लेना चाहिए। हाँ लेना चाहिए अगर वो सही शैडो है तो। कभी-कभी वो फ्रीक ट्रेड हो जाता है, जो गड़बड़ हो जाता है सुबह सुबह, उसको नहीं लेना है, लेकिन अगर बराबर से ट्रेड हुआ है तो शैडो को भी लेंगे हम, राइट। ये स्टीप ट्रेंड लाइन है, ये प्रॉफिट बुकिंग में काम आएगा। इसका एंगल देखो 70 डिग्रीज 80 डिग्रीज पे है, तो ऐसा मार्केट जब ऊपर जाता है तो यहाँ पे हम प्रॉफिट बुक कर लेंगे। ऐसा जो बड़ा प्रॉफिट है उसको छोड़ना नहीं है, राइट। ट्रेलिंग स्टॉप लॉस में काम आता है हमको। <coughs> ये स्टैंडर्ड 45 डिग्री ट्रेंड लाइन है, ये कोविड वाला क्रैश है जो हुआ था, जैसे ये, ये टूटा वैसे जोर से गिरा। अगर यहाँ पे आपने एक्शन नहीं लिया तो बहुत लेट हो जाएगा। तो ये ट्रेंड लाइन को समझना, ये जो, ये जो पूरा एपिसोड है, ये जो पूरा सीरीज है ना, ये पूरा टेक्निकल एनालिसिस का बेस है। अब हर एक हमारे जो वन ईयर प्रोग्राम है या टेन एक्स स्टूडेंट्स है ना, उनको मैं यही video देखता देता हूँ, बोलता हूँ कि इसको चार चार पांच पांच बार देखो, तब जाके आपका बेस स्ट्रांग हो जाएगा टेक्निकल एनालिसिस में। ये बेस है, trend line, moving average, Fibonacci, RSI basic, ADX basic, candlestick basic, back testing, journal, ये सारा बेस है। अगर इसको स्ट्रॉन्ग कर दिया तो आ, आगे का आपका एनालिसिस बहुत अच्छा हो जाएगा। तो मैं चाहता हूं कि इसको कमेंट तो करे, लाइक भी करे और इसको डबल ट्रिपल बार देखे, आपको प्लेलिस्ट में सेव कर ले कहीं पे ताकि इसको बार बार देख सके। हर एक महीने में एटलीस्ट पांच छह ट्यूसडे टेक्निकल तो चार तो रिलीज होते हैं और आप उसको दो दो तीन तीन बार देखोगे तो आपको बहुत काम आएगा, राइट। सो देखते हैं अभी डाउन ट्रेंड में भी सेम ट्रेंड लाइंस बनाते हैं, ये 45 डिग्री और स्टीप और, और स्टीप, ज्यादा स्टीप, इसको प्रॉफिट बुकिंग के लिए यूज करेंगे, राइट। सो देखते हैं यहाँ पे देखो ये trend line one two three four five और एक क्रॉस हुआ। और एक इंपॉर्टेंट चीज, जब ट्रेंड लाइन क्रॉस हो जाता है, जैसे यहाँ पे क्रॉस हुआ, तो वही ट्रेंड लाइन सपोर्ट का काम कर रहा है, role reversal, change in polarity, right. So एक बार जैसे हम सपोर्ट Resistance भी बोलते हैं कि अगर सपोर्ट टूट गया तो वही Resistance बनता है, Resistance टूट गया तो वही सपोर्ट बनता है, वैसे ट्रेंड लाइन क्रॉस हो गया तो वही सपोर्ट का काम भी करेगा। तो ये इंपॉर्टेंट नगेट है, ये आप ध्यान में रखो। और ये हमारे हिसाब से मैं इसको फाइव स्टार ट्रेड बोलता हूँ। ये ऑलरेडी एक अच्छा ट्रेंड लाइन है जो पांच बार चला, फिर उसको क्रॉस किया, फिर उसके ऊपर सपोर्ट लिया, तो यहाँ पे एक बहुत ही लो रिस्क ट्रेड बनता है जिसके लिए आप ये ट्रेड ले सकते हो, right. So what's this, one two three four five trend line steep, ये बहुत स्टीप है, यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग होता है। इसके बाद देखो कि मार्केट थोड़ा कंसोलिडेशन में चला गया, लॉन्ग नहीं करना है क्योंकि स्टीप ट्रेंड लाइन है। और भी ये भी कोविड वाला है, ये जोर से नीचे गया, कट, पोजीशन कट, और उसके बाद नया ट्रेंड शुरू।
Today's topic is candlestick pattern. अभी कैंडलस्टिक पैटर्न एक अपने आप में बहुत ही बड़ा सब्जेक्ट है और उसमें बहुत सारे पैटर्न्स है, बहुत सारी चीजें हैं जो कर सकते हैं। एक टाइम पे हमको याद है कि हम कैंडलस्टिक पे पूरा दो दिन का कोर्स करते थे, आठ और आठ घंटे, कुछ ढाई सौ तीन सौ स्लाइड्स थी। अब तो काफी सारे वीडियोस है मेरे खुद के भी और इस पे भी मैं प्रॉमिस करता हूं कि मैं और भी वीडियोस बनाऊंगा। आज एक बेसिक पैटर्न्स देखते हैं और फिर एडवांस पैटर्न्स में भी जाएंगे कैंडलस्टिक पैटर्न। तो पहले समझ लेते हैं बेसिक पैटर्न क्या होता है। जनरली आप देखोगे कि ग्रीन और रेड कलर होता है, या कोई कोई सॉफ्टवेयर में ब्लैक और व्हाइट भी होता है, और अगर कोई कोई सॉफ्टवेयर में आप कलर को चूज भी कर सकते हो। तो ये जो चार चीजें होती है, ओपन, हाई, लो, क्लोज। अगर ओपन नीचे और क्लोज ऊपर है तो ग्रीन कलर हो जाता है, और जो ओपन और क्लोज के बीच में जो बॉडी दिख रही है, जो थिक पार्ट जो कैंडल जैसा है, उसको बॉडी बोलते हैं। और अगर ओपन ऊपर है और क्लोज नीचे है तो रेड हो जाएगा। और ऊपर का जो हाई और लो है, those are called the shadows, उसको शैडो या विक्स बोलते हैं। जैसे मोमबत्ती की जो ऊपर रहती है वो, that's shadow and body. Now इसमें बहुत सारे तरह के बॉडीज और बहुत सारे तरह के शैडोज होते हैं और उसी के ऊपर से उनके नए नए अलग अलग नाम हैं। और ये कैंडलस्टिक सबसे पहले मैं बता दूं कि ये इन्वेंट हुआ था जापान में, इसलिए इसको बोलते हैं जापानीज कैंडलस्टिक्स। और ये आ, कुछ इंडिया और पहले तो यूएस में आया, स्टीव निसॉन करके जो एक ऑथर है जिन्होंने बहुत ही बढ़िया किताब लिखी है जापानीज कैंडलस्टिक, उसमें सारे कैंडल पैटर्न्स को एक्सप्लेन किया गया है। बट ये जापान में कुछ 400-500 साल पहले इन्वेंट हुई थी। तो ये बहुत ही पावरफुल है, इससे पता चलता है कि बुल्स कंट्रोल में है कि बेयर कंट्रोल में। इसके पहले लोग बार चार्ट यूज करते थे, अब ऐसा हो गया कि bar chart was 2D, this becomes more of a 3D, आपको ज्यादा इंफॉर्मेशन मिल रही है। चलिए देखते हैं कोई चार्ट होगा, अगर यहाँ पे आपको दिख रहा है ये बड़े, if you see there is a big black candle, big white candle, small body, small candle, small, ये पूरा जो एक इस पे पता चलता है कि बुल्स का कंट्रोल है कि बेयर्स का कंट्रोल है। बड़ा कैंडल है तो और व्हाइट है तो बुल्स का कंट्रोल है, बड़ा कैंडल और ब्लैक है तो बेयर्स का कंट्रोल है, शैडो है मतलब कोई कंट्रोल में नहीं, ऊपर शैडो है मतलब सप्लाई हो रहा है, नीचे शैडो है मतलब डिमांड आ रहा है। तो बहुत सारी चीजें हो सकती है। तो चलिए देखते हैं एक सिंपल, सबसे पहले जो कैंडल पैटर्न जो सबने आपने नाम सुना होगा, it's called doji. Doji मतलब नाम जो है सारे वो जापानीज वर्ड्स है, तो उनके लैंग्वेज में है, बट काफी इंटरेस्टिंग है, काफी वियर्ड भी है। तो जापानीज कैंडलस्टिक में अगर आप देख रहे हो प्लस साइन, मतलब यहाँ पे बॉडी है ही नहीं, बॉडी नहीं है मतलब क्या है कि जहां पे मार्केट खुला वहीं पे बंद हो गया, राइट, मतलब कोई डिसीजन नहीं है, इनडिसिसिव कैंडल हो गई, मतलब यहाँ पे बुल्स भी स्ट्रांग नहीं है, बेयर्स भी स्ट्रांग नहीं है। अब ये डोजी अपने आप में न्यूट्रल कैंडल हो गया, बट अगर वो अप ट्रेंड के बाद आता है तो यहाँ पे वो मतलब क्या हो गया, बुल्स का पावर कम हो गया। आप देख रहे हो बुल्स का पावर एक दो तीन, अब सडनली बुल्स कंट्रोल के बाहर है और बेयर्स अंदर आने लगे। So it's a doji star which can be bearish, but हमेशा याद रखना डोजी कभी भी आए कहीं भी आए उसको कंफर्मेशन की जरूरत है। ऐसा भी हो सकता है कि बुल्स ने थोड़ा आराम कर लिया, पॉज ले लिया और फिर ऊपर कंटिन्यू किया। So doji can work as a pause, doji can work as a reversal, right, but confirmation is required. नीचे कंफर्म होगा तो रिवर्सल हो गया, वापस ऊपर चला गया तो कंटिन्यूएशन पैटर्न बन जाएगा, पॉज हो गया।
और वैसे ही आप देख रहे हो अप ट्रेंड के बाद डोजी आ रहा है, यहाँ पे डोजी है अप ट्रेंड के बाद और उसके बाद ट्रेंड चेंज हो रहा है। वैसे आपको आवरली चार्ट पे, इंट्राडे चार्ट पे भी देखने को मिलेगा काफी सारे डोजीज, नीचे भी है ऊपर भी है। So the more you find that means it is an indecision. It can work as reversal, it can work as pause, मतलब पॉज का काम भी करेगा और रिवर्सल का काम भी करेगा। फिर डोजी स्टार बुलिश, वैसे ही जैसे ऊपर में आता है वैसे नीचे में आएगा। डाउन ट्रेंड में कौन स्ट्रांग है? बेयर्स। रोज नीचे ही बंद आ रहा है, बेयर्स का कंट्रोल है, लेकिन इस दिन बेयर्स का कंट्रोल नहीं है, मतलब बुल्स का कंट्रोल बढ़ गया है, राइट। सो यहाँ से रिवर्स होने का चांस है। यहाँ पे भी मुझे चाहिए कि कंफर्मेशन मिले, अगर डोजी के ऊपर जाएगा तो हम बाय करेंगे, डोजी के नीचे स्टॉप लॉस लगाएँगे, सिंपल सिस्टम हो गया, right. So this are all small body और नो बॉडी कैंडल डोजी। तो यहाँ पे बॉटम के बाद डोजी, बड़े, बहुत बड़ा डाउन ट्रेंड और डोजी देखने को मिलता है, कंफर्मेशन के बाद ट्रेंड चेंज हो रहा है, राइट। और एक डोजी, वैसे आपको बहुत सारे मिलेंगे बहुत सारे चार्ट्स पे। अब मैं चाहता हूं कि आप प्रैक्टिस करना शुरू कर दें। मैं हमेशा अपने स्टूडेंट्स को बोलता हूं कि अगर आपको एक अच्छा टेक्निकल एनालिस्ट बनना है तो 100 चार्ट्स अ डे, 100 चार्ट दिन में देखना है। और ये अगर आप स्टार्टिंग में शायद 2-3 घंटे लग जाए, 4 घंटे लग जाए, धीरे धीरे करके टाइम कम हो जाएगा और ये सब्जेक्ट पे आपकी मास्टरी आना शुरू हो जाएगी, right. Then there is something called as bullish harami. ना ये वर्ड जापानीज है, उसमें मीनिंग है कि ये जो बॉडी है, bulls bears are in control और सडनली ऊपर खुल के ऊपर जा रहा है, मतलब बुल्स बेयर्स का कंट्रोल निकल गया और बुल्स का कंट्रोल आने लगा। And this is a small body within this body. Harami in Japanese means pregnant, so this like a small baby to this, this like a reversal pattern. अब ये बेयर ट्रेंड को हॉल्ट कर दिया और नया ट्रेंड करने की शुरू कर रहा है, राइट। इसमें भी मुझे कंफर्मेशन चाहिए हमेशा। राइट डाउन एक one thumb rule for candlestick, small body needs confirmation. ये स्मॉल बॉडी कैंडल्स होते हैं जैसे doji, harami, shooting star, hammer, spinning top, ये सारे स्मॉल बॉडीज है और सबको कंफर्मेशन की जरूरत पड़ेगी, राइट। यहाँ पे जैसे बुलिश हरामी, यहाँ पे जैसे डाउन ट्रेंड के बाद small baby to the previous candle, small baby, bullish harami pattern, right. I your homework for today is कि आज जो भी आपने पैटर्न सीखा है उसकी आप 100-100 पैटर्न ढूंढ के निकालोगे चार्ट्स पे, अलग-अलग चार्ट्स पे, तो आपको ये और स्ट्रांगली समझ में आ जाएगा। जैसे हर एक पैटर्न की एक बुलिश और बेरिश पैटर्न होती है, जैसे रिवर्स पैटर्न, तो वो बुलिश हरामी था, ये बेरिश हरामी। यहाँ पे भी कौन स्ट्रांग है? बुल, और सडनली बुल्स का पावर कम हो गया, नीचे खुला और स्मॉल कैंडल, तो ये अलर्ट कर रहा है हमको कि अभी ट्रेंड चेंज हो सकता है, और ट्रेंड चेंज होगा तो वो कंफर्मेशन देगा, तो हमको बुलिश बेरिश हरामी यहाँ पे दिख रहा है। अब आप देखोगे कि ये व्हाइट कैंडल पे हमको ऐसा कोई अंदाजा नहीं था कि कल से नीचे जाएगा, ऐसा लगता है अरे कल भी और ऊपर जाएगा क्योंकि इतना स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग है। But overnight development, world market, policy, कुछ भी चेंज हो गया और नेक्स्ट डे नीचे खुला। सो दैट्स वेयर। और इसके साथ एडिशनली मैंने यहाँ पे लगाया नहीं, बट आप जैसे RSI के वीडियो देखते हो, यहाँ पे डाइवर्जेंस भी हो सकता है, बॉलिंजर बैंड का वॉलेटिलिटी डाइवर्जेंस भी हो सकता है, वॉल्यूम डाइवर्जेंस भी हो सकता है, ट्रेंड लाइन रेजिस्टेंस भी हो सकता है। So all those things can combine together. So eastern pattern and western tool combine together gives a great signal. Eastern Japanese और वेस्टर्न Trendlines, RSI, ये सारे टूल्स।
Bullish, uh, bearish harami, again perfect. After a strong rally, inside candle, it's like an inside candle, you can also call it inside candle और you can call it harami, right? उसके बाद एक ग्रीन कैंडल है, वो सिंपल है। डाउन ट्रेंड के बाद अगर बड़ा ग्रीन आता है उसका मतलब क्या, अभी बुल्स पावर में आ गए, सिंपल है। ये आपको कहीं पे भी देखने को मिलेगा, ट्रेंड रिवर्सल पे देखता है। जैसे ये डाउन ट्रेंड के बाद बड़ा व्हाइट, ये डाउन ट्रेंड के बाद बड़ा ग्रीन, ये डाउन ट्रेंड अप ट्रेंड में है, बट उसके बाद देख रहे हो यहाँ पे harami and that small doji, trend reverse हो गया। सो ये बुलिश कैंडल बॉटम पे आएगा तो हमको रिवर्सल का सिग्नल देगा, अगर रैली के बाद आएगा तो वो शायद एग्जॉशन का भी सिग्नल हो सकता है, मतलब ये ट्रेंड खत्म हो रहा है अभी, right? Very white, very strong white candle और green candle. Same way we have the black candle, the red candle, bearish candle. आप जब मार्केट गिरता है तभी आपको बहुत सारे देखने को मिलेंगे, जैसे वन टू थ्री यहाँ पे भी देखने को मिल रहा है, यहाँ पे भी देखने को मिल रहा है। So those are in bears are in control. Bears are मतलब पूरा दिन मार्केट को नीचे हैमर करके रखा है और बेयर्स सेल कर रहे, सेल कर रहे, सेल कर रहे, मतलब आपको क्लियरली पता चल रहा है कि यहाँ पे बेयर्स का कंट्रोल है, इसमें हम लोग जाके बाय नहीं करेंगे। इनफैक्ट यहाँ पे देखेंगे कि शॉर्ट कैसे कर सकते हैं, पुट कैसे बाय कर सकते हैं, right? So this are all big whites. Now this very interesting candle, this called bullish engulfing, मतलब डाउन ट्रेंड है, दूसरे दिन भी मार्केट नीचे खुलता है बट पहले वाले कैंडल को एनगल्फ करके ऊपर बंद आता है, मतलब बेयर्स को उन लोग ने पूरा एनगल्फ कर दिया और अभी बुल्स ने बोला कि अभी मेरा, मेरा टाइम आ गया और मैं कंट्रोल में हूँ, तो अब मैं ये रिवर्स, ये बड़ा कैंडल है, इसको कंफर्मेशन की जरूरत नहीं है। Small body needs confirmation, long body doesn't need confirmation. ये लॉन्ग बॉडी है, तो वैसे लॉन्ग बॉडी में और भी कैंडल्स है, बट आज हम बुलिश एनगल्फिंग की बात कर रहे हैं। So you'll see that after a down trend you see a bullish engulfing, trend changes. यहाँ पे भी ऑलमोस्ट बुलिश एनगल्फिंग पैटर्न है। वैसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स आपको मिल जाएंगे, जितना ज्यादा आप उसको स्टडी करोगे उतना आपको ज्यादा फायदा होगा और इसको समझने में आसानी होगी। हर एक कैंडल का ऑपोजिट कैंडल होगा, जैसे बुलिश एनगल्फिंग है तो बेरिश एनगल्फिंग भी होगा। अप ट्रेंड स्ट्रॉन्ग बुल्स, और ऊपर खुलने के बाद बुल्स का ताकत नहीं था, वो bulls gave away and bears का ताकत बढ़ गया, बेयर्स ने सेलिंग चालू कर दिया और उसके पहले वाले बुल्स को पूरा एनगल्फ कर दिया। That's the bearish engulfing pattern. और यहाँ से डाउन ट्रेंड की शुरुआत होती है। तो यहाँ से आप सेल करोगे, शॉर्ट करोगे, अपना लॉन्ग बेच दोगे, कॉल बेच दोगे, पुट खरीद लोगे, जैसे भी कर सकते हो, इसको एडवांटेज ले सकते हो, right? So you'll see bearish engulfing right at the top of the market and then start the downtrend. Bearish engulfing right at the top of the market, uptrend के बाद bearish engulfing, right? Bearish engulfing, bearish engulfing, back to back, double top, doji भी है, मतलब एक साथ बेरिश कैंडल आने लगे, मतलब मार्केट में कुछ तो गड़बड़ है, right? And this is one of the best books on candlestick by Steve Nison called Japanese Candlestick. You should read this book. अगर आपको सारे कैंडल्स को और डिटेल में समझना है और पढ़ना है तो कम से कम पांच छह बार पढ़ोगे तो और क्लियरली समझ में आएगा।
आज का टॉपिक है मोमेंटम। मोमेंटम मतलब क्या? मोमेंटम मतलब स्पीड। स्पीड मतलब आप कितने तेजी से ऊपर जा रहे हो या कितने धीमे गति से ऊपर जा रहे हो, गति जिसको बोलते हैं, और उससे पता चलता है कि ये स्टॉक कितना जल्दी जाएगा और कितना नीचे जल्दी नीचे जाएगा या साइडवेज में। अब बहुत सारे मोमेंटम इंडिकेटर्स है, जैसे आप जानते होंगे मैंने RSI पे बहुत सारे वीडियोस बनाए, ADX पे बनाए, बट आज पहले मोमेंटम है क्या वो समझ लेते हैं, वो बेसिक है। उसके बाद हम चुनेंगे कि हमको RSI चाहिए या ADX चाहिए या बॉलिंजर चाहिए, MACD चाहिए या, अ, CCI चाहिए, right? So let's talk about momentum. Momentum is equal to speed. Speed is distance upon time. कितना डिस्टेंस कवर कर रहे हो, जैसे आपके स्पीड स्पीडोमीटर होता है गाड़ी में, तो किलोमीटर पर आवर दिखाता है कि आप कौन से स्पीड से गाड़ी चला रहे हो, राइट? 50 के स्पीड से चला रहे हो, 150 के स्पीड से चला रहे हो, तो ये स्पीड से पता चलता है। अगर मोमेंटम अप है मतलब स्पीड अच्छा है, मतलब वो प्राइस ऊपर ऊपर जाएगा या नीचे नीचे जाएगा, स्पीड होना चाहिए। और अगर मोमेंटम डाउन हो गया, स्पीड कम हो गया, मतलब अभी वो रेजिस्ट कर रहा है, अभी वो टर्न मारेगा, रिवर्स करेगा। मतलब अगर आप मैं 150 के स्पीड पे जा रहा हूँ तो मैं फास्ट जा रहा हूँ, ऊपर ही जाऊंगा, इधर ही जाऊंगा। बट अगर मुझे यू टर्न मारना है फिर से, तो मैं स्पीड को कम कर दूंगा, मोमेंटम डाउन हो जाएगा और फिर मैं धीरे धीरे रिवर्स टर्न मार के मतलब यू टर्न मारूंगा। सो that's why वो डाइवर्जेंस जिसको बोलते हैं, डाइवर्जेंस पे भी वीडियो आपने बनाया, तो उससे पता चलता है कि अभी ये टर्न मारने वाला है, right? Momentum indicator is a trend anticipator. ये पहले ही बता देता है कि ये टर्न मारेगा। जैसे हमारे दो तरह के डाइवर्जेंस होते हैं, एक, अ, बुलिश बेरिश डाइवर्जेंस और एक PRD NRD, positive reverse divergence और नेगेटिव रिवर्स डाइवर्जेंस। इससे पता चलता है कि ट्रेंड जोर पकड़ेगा या ट्रेंड चेंज होने वाला है। इसके ऊपर अलग से वीडियो है, आप देख सकते हो बाद में। और ये ऑसिलेटर से मेजर होता है। ऑसिलेटर क्या होता है? दो तरह के ऑसिलेटर होते हैं, उसमें एक होता है, अ, बैंडेड और एक होता है नॉन बैंडेड। नॉन बैंडेड मतलब जैसे MACD है, देखो ये MACD है, ये नीच, ये बीच वाला जो लाइन है वो जीरो है, तो ऊपर प्लस होता है, नीचे माइनस होता है, लेकिन कितना भी प्लस हो सकता है, कितना भी माइनस हो सकता है। तो ये नॉन बैंडेड हो गया, कहीं पे भी जा सकता है। MACD एक टाइम पे मैं सिखाता भी था और यूज भी करता था, बट फिलहाल मैंने जैसे बताया we like to go deep not broad, so I focus more on RSI only, which is a banded oscillator, and then of course some part on ADX, right? Then there is another one which is banded oscillator called stochastic. ये भी एक टाइम पे मेरा फेवरेट था। यहाँ पे भी वही, ये बैंडेड ऊपर 100 और नीचे, अ, 0, इसके बीच में ही चलता है। और उसमें दो बा-, होते हैं, 1433 या 1435। बट अब फिलहाल तो बहुत साल हो गए इसको यूज किए, इसको, अ, समझाए सिखाए, बट ये भी एक स्ट्रॉन्ग, स्पेशली ये शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग के लिए काफी काम आता है, लेकिन क्योंकि ये बहुत फास्ट घूमता है, राइट? और अगर MACD थोड़ा स्लो हो जाता है क्योंकि वो Moving Average पे डिपेंडेंट है, ये एकदम फास्ट चलता है। और फिर हमारा फेवरेट ऑफकोर्स RSI, तो आपके RSI के तो वीडियोस आपने देखे ही होंगे, नहीं देखे तो देख लीजिए, कम से कम 100 वीडियो से ज्यादा होंगे सारे चैनल्स मिलके।
सिक्सटी फोर्टी है, Range Shift है, डाइवर्जेंस है, रिवर्स डाइवर्जेंस है, ग्रैंडफादर फादर सन स्ट्रैटेजी है, तो ये सारी फाइव स्टार strategies है। तो ये RSI हो गया बैंडेड ऑसिलेटर बिटवीन जीरो टू हंड्रेड, और बीच की जो लाइंस है सिक्सटी फोर्टी वो हमको Trend आइडेंटिफाई करती है। और, और एक तरह का इंडिकेटर होता है जिसको बोलते हैं प्राइस ऑसिलेटर। ये सारे प्राइस थे, मतलब सब प्राइस में से बना है, Moving Average से बना है एमएसीडी, स्टोकास्टिक भी हाई लो से बना है, RSI क्लोजिंग प्राइस से बना है। तो कोई ना कोई प्राइस एंगल है, या तो ओपन हाई लो क्लोज, या तो खाली ओपन, या तो ओपन क्लोज। बट उसी तरह से वॉल्यूम ऑसिलेटर्स भी होते हैं और ब्रेथ ऑसिलेटर्स भी होते हैं। ज्यादातर, ज्यादातर ज्यादा लोगों को पता भी नहीं है या यूज भी नहीं करते। मैं खुद भी यूज नहीं करता हूँ, बट आपको सीखना जरूरी है। ये हो गया प्राइस ऑसिलेटर जो हमने अभी देखा था, RSI, Bollinger, RSI, MACD और एडीएक्स। और दूसरा हो गया volume, on balance volume, OBV। ये वॉल्यूम ऑसिलेटर है, मतलब वॉल्यूम के साथ ऊपर नीचे होता है। इसका अलग से एक्सप्लेनेशन है, अब ज्यादातर मैं यूज नहीं कर रहा हूं इसलिए इसको ज्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे। खाली वॉल्यूम देख के भी हम एनालिसिस कर सकते हैं। वॉल्यूम पे मेरा ऑलरेडी वीडियो है, आप चेक कर सकते हो वहां पे वॉल्यूम को कैसे यूज करना है। और तीसरा होता है ब्रेथ ऑसिलेटर। ब्रेथ एक्चुअली काम में आता है। ब्रेथ मतलब कि आप देखते होंगे सीएनबीसी जब देखते हो, कोई भी चैनल देखते हो तो वहां पे दिखता है ब्रेथ, एडवांस डिक्लाइन। आज कितने स्टॉक ऊपर है, कितने स्टॉक नीचे है, कितने स्टॉक ने नया हाई बनाया, कितने स्टॉक ने नया लो बनाया, सो उससे ब्रेथ पता चलता है। अभी ये ब्रेथ पॉजिटिव है, क्यों? इतने सारे स्टॉक्स ऊपर है और इतने सारे स्टॉक्स नीचे है, तो ज्यादा ऊपर है, ज्यादा कम नीचे है। अब यहाँ पे ब्रेथ नेगेटिव था, मतलब मार्केट बेरिश होता है। यहाँ पे ब्रेथ पॉजिटिव है, मतलब बुलिश होता है। ये हमको एडवांस पे सिग्नल दे सकते हैं कि मार्केट अभी टर्न मार रहा है। सो तीन तरह के ऑसिलेटर्स हो गए, breadth oscillator, volume oscillator, price oscillator. उसके अंदर दो तरह के ऑसिलेटर है, बैंडेड और नॉन बैंडेड। नॉन बैंडेड मतलब जीरो के ऊपर जीरो के नीचे, विच इज एमएसीडी, और बैंडेड मतलब जीरो से हंड्रेड के बीच में, which is RSI and stochastic and even ADX. So ये सारे ऑसिलेटर्स है। इसमें से मेरा फेवरेट है बैंडेड ऑसिलेटर, वो भी price oscillator which is called RSI। RSI के ऊपर बहुत सारे वीडियोस है, आप उसको देखें और उससे ज्यादा सीखें। इससे पता क्या चलता है कि हम हमारे हम जो स्टॉक कर रहे हैं उसमें स्पीड है कि नहीं। जैसे RSI के हिसाब से पता चलता है, जैसे यहाँ पे हम देख रहे हैं सिक्सटी के ऊपर मार्केट बुलिश है, फोर्टी सिक्सटी के बीच में मार्केट साइडवेज है और फोर्टी के नीचे मार्केट डाउन Trend में है। तो यहाँ पे मैं पुट खरीदूंगा, यहाँ पे मैं शॉर्ट करूंगा, यहाँ पे मैं कॉल पुट राइट करूंगा और trading नहीं करूंगा, यहाँ पे मैं लॉन्ग करूंगा या कॉल खरीदूंगा। तो ये हो गया हमारा सिंपल एनालिसिस, इससे स्पीड पता चलता है, right. So this is very basic. ये इंडिकेटर, ये ऑसिलेट, ये वीडियो देखने के बाद आप RSI के वीडियोस देख सकते हो, एडीएक्स के देख सकते हो और वॉल्यूम के भी देख सकते हो।
आज का टॉपिक है RSI, relative strength index. ये मेरा भी फेवरेट है और मुझे लगता है कि आपका भी फेवरेट है अगर आप मेरी चैनल को फॉलो कर रहे हो। अब RSI से मेरा बहुत पुराना नाता है, बहुत सालों तक मैंने उसमें मेहनत की है, बहुत साले, बहुत सालों तक उसके ऊपर रिसर्च किया है और उसमें एक कन्वेंशनल और एक अनकन्वेंशनल, मतलब एक नॉर्मल जो लोग फॉलो करते हैं seven seventy thirty overbought oversold divergence, वो एक अप्रोच है, और दूसरा है अनकन्वेंशनल जो हम यूज करते हैं सिक्सटी फोर्टी रिवर्स डाइवर्जेंस। तो मैं आज आपको पहला टॉपिक है, पहला एपिसोड है RSI पे, मैं बात प्रॉमिस करता हूं कि और भी एपिसोड्स बनाऊंगा ताकि आपको और भी डिटेल में नॉलेज मिल सके, और इंग्लिश चैनल पे ऑलरेडी लगे हुए अगर आपको पहले से देखने हैं तो। तो चलिए पहले शुरू करते हैं एकदम बेसिक से, और मैं I can guarantee कि इसके बाद अगर आप ये पहली बार देख रहे हो तो इसके बाद आपका चार्ट देखने का नजरिया पूरी तरह से बदल जाएगा। Right, so let's start with the unconventional RSI which is slightly different और एकदम सिंपल है। इस हम लोग RSI के ऊपर कोई Moving Average नहीं लगाएंगे या आगे पीछे कुछ नहीं लगाएंगे, हम लोग सिर्फ स्टैंडर्ड 14 दिन का RSI लगाएंगे, 14 days RSI which is by default. Now no moving average on that. And उसके अंदर 70-30 के जगह पे we will use two other lines which called 60 and 40. 60-40, और ये 60-40 में क्या है, सिंपल एकदम 40 के नीचे होगा मतलब मार्केट बेरिश है, 40-60 के बीच में होगा तो मतलब मार्केट साइडवेज है, और अगर 60 के ऊपर होगा तो RSI मतलब मार्केट बुलिश है। बस ये है, ये it's like अ गुरु मंत्र, राइट। अगर आप कोई भी चार्ट देखो, 5 मिनट का चार्ट देखो, 15 मिनट का चार्ट देखो, आवरली चार्ट देखो, डेली देखो, वीकली देखो, मंथली देखो, निफ्टी का देखो, बैंक निफ्टी का देखो, या करेंसी का देखो, कमोडिटी का देखो, क्रिप्टो करेंसी का देखो, सब जगह पे same standard RSI 14 days, 14 period और 60-40, below 40 bearish, between 40-60 sideways, above 60 40, above 60 is bullish, right. So ये हो गया रेंज। इस एक होता है रेंज, दूसरा कॉन्सेप्ट है Range Shift, तीसरा कॉन्सेप्ट है रिवर्स डाइवर्जेंस, चौथा है नॉर्मल डाइवर्जेंस, और उसके बाद हमारे 5 स्टार 7 स्टार सेटअप। और RSI को बहुत अलग-अलग तरीके से यूज कर सकते हैं, और मेरा जो भी आज आ, नाम हुआ है stock market में या ट्रेनिंग में, वो RSI की वजह से हुआ, क्योंकि मुझे एक लेसन जब मैं सीख रहा था, आपकी तरह, जब आप नए हो, मैं भी सीख रहा था, तब 2000, 2001, 2, 3 में जब मैं टेक्निकल एनालिसिस की बुक्स पढ़ रहा था, तो RSI एक कॉमन पॉपुलर टूल है और उस पर बहुत सारी बुक्स है, बहुत सारे प्रोग्राम सेमिनार्स होते थे, तब मैं अटेंड करता था। जनरली लोग कन्वेंशनली सिखाते थे which is 70-30 overbought oversold, और उसके बाद मुझे लगा कि इसमें मजा नहीं आया तो मैंने फिर ADX सीखा, फिर बॉलिंजर बैंड सीखा, फिर CCI, JTI, MACD, stochastic, ये सारे सीखे। और जितने ज्यादा टूल यूज करने लगा उतना मुझे और कॉम्प्लिकेशन हो गया। ऐसा लगता था मजा आ रहा है क्योंकि बहुत कॉम्प्लिकेटेड चीज करी, और ह्यूमन साइकोलॉजी अगर कॉम्प्लिकेटेड करते तो हमको मजा आता है, लेकिन आप पहले डिसाइड कर लो आपको मजा चाहिए, कॉम्प्लिकेटेड चाहिए, या आपको पैसा बनाना है। और ये लेसन मैंने बहुत सालों के बाद, बहुत लॉस करने के बाद सीखा। अब बहुत बड़े एक ट्रेडर ने मुझे बताया कि इतने सारे टूल्स और टेक्निक्स की जरूरत ही नहीं है।
Just go deep in one, go deep not broad. मतलब आप कोई भी एक चीज को मास्टर करो, सबको थोड़ा-थोड़ा जानोगे तो कुछ फायदा नहीं। तब मैंने डिसाइड किया कि हमको RSI पे करना, करना है और 2006 या 7 से लेके आज तक अभी भी मैं RSI पे काम कर रहा हूँ। उस पे भी नई-नई strategies बनती है। हमारे ABCT प्रोग्राम में भी RSI पे स्ट्रैटेजी है, हमारे, अ, ट्रेडर इन मी प्रोग्राम में भी RSI पे स्ट्रैटेजी है, ऑप्शंस में भी हम RSI use करते हैं, ऑप्शन एक्सपायरी लेवल 1 में भी करते हैं, 3 में भी करते हैं, 5 में भी करते हैं। सो, मेरा ये आपको सजेशन है कि आप भले RSI use ना करो शायद, बट आप कोई भी टूल करो उसको डीप में समझो, go deep not broad, right. एक चीज के मास्टरी आ जाएगी, फिर आप उसको आराम से ट्रेड कर सकते हो। सो, ये RSI, और अगर इसके बाद जब आप RSI Vishal Malkan Google YouTube पे सर्च करोगे तो आप बहुत सारे वीडियोस मिलेंगे, उसमें 5 star strategy, grandfather father son strategy, सारे वीडियोस मिलेंगे, आप उसको देख सकते हो, राइट। तो चलिए देखते हैं, एक बेसिक रेंज हो गई, ये below 40 bearish, between 40 60 sideways, above 60 bullish, right. अभी आप देख रहे हो डेली चार्ट है, जो अबाव 60 है तो बुलिश अप ट्रेंड बोलते हैं हम उसको, अप ट्रेंड की तरफ जा रहा है। और अगर फिर और एक दो चार्ट देख ले, अब खाली आप कोई भी चार्ट, अभी समझो आपको निफ्टी देखना है अभी जाके, तो आप उसका मंथली चार्ट देखो, मंथली मतलब लॉन्ग टर्म, वीकली चार्ट देखो, वीकली मतलब मीडियम टर्म, डेली चार्ट देखो मतलब शॉर्ट टर्म। मंथली ट्रेंड क्या है, वीकली ट्रेंड क्या है, डेली ट्रेंड क्या है, तो आपको तुरंत आंसर मिल जाएगा कि मुझे क्या करना चाहिए, बुलिश होना चाहिए, बेरिश होना चाहिए, शॉर्ट टर्म में बुलिश होना चाहिए, लॉन्ग टर्म में बुलिश होना चाहिए, ये सिंपल है। So monthly is about 60, up trend, very very simple. And look at this, 40 60 के बीच में है, मतलब मार्केट साइडवेज। साइडवेज में क्या कर सकते हैं, कुछ नहीं करना चाहिए, स्टॉक को हाथ नहीं लगाना चाहिए, या फिर कॉल पुट में राइटिंग करना चाहिए, या फिर सपोर्ट पे बाय करके Resistance पे सेल करना चाहिए। बट वो मुझे लगता है जरूरत नहीं है। अगर कोई स्टॉक आपको मिलता है जो ट्रेंडेड है, जो 60 के ऊपर है या 40 के नीचे है, तो वहां पे लॉन्ग शॉर्ट कर सकते हैं, साइडवेज में हाथ डाल के कुछ फायदा नहीं। तो अगर ये चीज आपको हो गई तो आपकी बहुत सारी गलतियां निकल जाएंगी, क्योंकि हम कभी-कभी स्टॉक में जाते हैं और वो चलते ही नहीं है, साइडवेज चले जाता है ऐसा महीनों तक, और हम सोचते हैं अरे ये जा रहा है ऊपर, वो जा रहा है, लेकिन मैं इसमें फंसा हूँ। फिर मैं यहाँ से निकलता हूँ उधर जाता हूँ तो वो साइडवेज होता था, ये अटक जाता है। So all that happens, but once you have clarity कि ये कौन सा ट्रेंड है, मुझे उसके साथ ही जाना है, तो आपको एकदम कॉन्फिडेंस आ जाएगा। साइडवेज मार्केट, देन अगर मार्केट डाउन है तो वो कंटिन्यूसली 40 के नीचे ट्रेड करेगा। तो आपको क्या करना है, कोई भी प्लेटफॉर्म यूज करते हो आप, कोई भी सॉफ्टवेयर यूज करते हो, कोई भी वेबसाइट यूज करते हो, वहां पे RSI को क्लिक करो और जनरली वो 70-30 दिखाएगा स्टैंडर्ड। उसमें सेटिंग्स होता है, फॉर्मेट में जाके चेंज करके आप 60-40 कर सकते हो और फिर बस वही देखना है। और अगर उसके ऊपर कोई Moving Average है उसको निकाल दो, खाली एक ही लाइन चाहिए मुझे। कहीं कहीं पे आपको 2 या 3 लाइन दिखेगी, आप एक ही लाइन यूज करोगे, right. Down trend below 40, down trend which is below 40, and that's the basic of RSI। अब मैं आपको बताऊं कि आपको और एक स्लाइड दिखा देता हूं, यहां पे आपको दिखेगा स्लाइड पे, and that is where you will see that अगर आपको अप ट्रेंड चाहिए तो 40-80, स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड चाहिए तो 60-80, डाउन ट्रेंड चाहिए तो 60-20, और अगर स्ट्रॉन्ग डाउन ट्रेंड चाहिए तो 40-20, और अगर आपको साइडवेज चाहिए तो 40-60। सो यहाँ पे जो चार्ट दिख रहा है आपको, उसको आप स्नैपशॉट ले लो, उसको बोलते हैं सारे रेंजेस हो गए ट्रेंड के, स्ट्रॉन्ग ट्रेंड के, वीक ट्रेंड के और साइडवेज ट्रेंड के। एक बार वो आपने समझ लिया तो आपका एकदम क्लियर हो जाएगा। फिर उसको देखो और चार्ट को देखो कि कौन सा ट्रेंड चल रहा है, आपको एकदम क्लैरिटी मिल जाएगा। आज का टॉपिक है RSI divergence. अब RSI के बारे में क्या बताऊं, आप कितने भी वीडियो करूं कम है, और आपने मेरे के बहुत सारे RSI videos पहले देखे होंगे, father son, grandfather father son, reverse divergence, divergence, range shift, loud moves. ये मतलब RSI मतलब मेरे लाइफ का बेस है और मैं इसी को लास्ट 15 साल से रिसर्च करते आ रहा हूँ। और उसके अंदर और भी चीज़ें मिलती है, जैसे हमारी trading जो होती है short term, medium term, long term, option, सब RSI पे बेस्ड है। तो अब आज एक RSI जो डाइवर्जेंस है, जिसके बारे में मैं कुछ आपको और क्लैरिटी दिखाना चाहूंगा कि खाली डाइवर्जेंस देख लिया तो प्रॉब्लम होगा, लेकिन सही तरीके से देखा तो आप उसको अच्छे से ट्रेड कर सकते हो। तो डाइवर्जेंस पहले मतलब क्या होता है? जब डाइवर्जेंस में क्या होता है कि जब भाव price makes a new high, मतलब मार्केट नया हाई बना रहा है, बट RSI नया हाई नहीं बनाता है। मतलब क्या हुआ कि स्पीड कम हो गया। RSI क्या है? स्पीड। ए और ए, इसमें बी हायर है, यहाँ पे बी लोअर है। मतलब मैं आगे तो जा रहा हूं या मैं ऊपर तो जा रहा हूं, लेकिन मेरा स्पीड कम हो रहा है। जब जैसे समझो कि आप हाईवे पे जा रहे हो और हाईवे पे जा रहे हो, आपको सडनली लगता है कि मुझे यू टर्न लेना है, मेरा टर्न तो पीछे चला गया, तो पहले आप गाड़ी को स्लो करोगे और फिर टर्न मारोगे। वैसे ही डाइवर्जेंस आपको बता रहा है कि गाड़ी स्लो हो रही है और उसके बाद टर्न मारेगी, मतलब नीचे की तरफ। So this is the concept of divergence. But ये कंफर्मेशन बहुत जरूरी है, राइट? कंफर्मेशन नहीं आया तो डाइवर्जेंस के ऊपर डाइवर्जेंस के ऊपर डाइवर्जेंस, 3 4 5 डाइवर्जेंस भी आ सकते हैं और आपको लगेगा गाड़ी टर्न क्यों नहीं मार रही है। और ये सब गलतियां मैंने बहुत बार की, अगर आपने भी की है तो मुझे बताइए चैट बॉक्स में कि जब खाली डाइवर्जेंस देख के अगर आपने लॉस किया है तो। तो चलिए देखते हैं कुछ एग्जाम्पल्स। ये जो इसको बोलते हैं bearish divergence. Bearish divergence will appear, up trend में बेरिश डाइवर्जेंस दिखेगा, मतलब हम कॉन्ट्रा ट्रेड कर रहे हैं, right? Let's look at the reverse of it. जब मार्केट डाउन ट्रेंड में होता है तो मार्क प्राइस ने नया लो बनाया, बी ए से बी लोअर है, बट RSI ने हायर बॉटम बनाया, मतलब अब नीचे जाने का जो स्पीड है वो कम हो गया है, मतलब यहां से वो यू टर्न मार के ऊपर जा सकता है। तो this is called bullish divergence and it will appear in a up trend, right? अब कुछ एग्जांपल्स देखते हैं ताकि हमको पूरी तरह से समझ में आ जाए। और let's talk about bearish divergence. अब यहाँ पे आप देखोगे कि ये जो डाइवर्जेंस है यहाँ पे बहुत ही छोटा है, 3 बार का डाइवर्जेंस है। ये जो लास्ट व्हाइट कैंडल है उसके बीच में तीनों बार के बाद डाइवर्जेंस है, इसको बोलते हैं 3 बार डाइवर्जेंस। और मेरे हिसाब से जितने कम बार्स होंगे, कम से कम 3 ही हो सकते हैं, और 3, 5, 7, 10, ये जितने कम बार्स होंगे उतना डाइवर्जेंस पावरफुल होता है। कभी-कभी हमको डाइवर्जेंस दिखेगा 50 बार के दूर, मतलब एक इधर है एक उधर है, तो वो कुछ पावरफुल नहीं है, उसमें कुछ मजा नहीं है, right? So let look at this.
Another three bar divergence, four five bar divergence, उसके बाद जो फॉल आता है, मतलब ये गाड़ी इधर यहाँ पे यू टर्न मारने के लिए plus candlestick confirmation, plus Bollinger band, plus RSI range shift intraday charts पे और वॉल्यूम कंफर्मेशन, ये सब अब एक, एक दूसरे को ऑटोमेटिकली कॉम्प्लीमेंट करेंगे। सो, जितने कम बार्स होंगे उतना स्ट्रॉन्ग डाइवर्जेंस होगा। ये चीज आप नोट कर लो, ये नगेट है आपके लिए। और यहाँ पे देखोगे, यहाँ पे कुछ है नाइन बार डाइवर्जेंस, ये मार्केट यहाँ ए पॉइंट, फिर नया high B point, but RSI का बी पॉइंट लोअर है, मतलब मोमेंटम कम हो गया, स्पीड कम हो गया, यू टर्न मारना है और ये यू टर्न नीचे की तरफ मारता है। अब और एक चीज दिखाता हूं, जब डाइवर्जेंस होता है और ट्रेड कंफर्म होता है तो उसका जो टारगेट है वो दोनों के बीच में जो लो है, ए और बी के बीच में जो लो है वो मेरा टारगेट है, वो टारगेट से प्ले करना है। मतलब यहां से मैं शॉर्ट करूंगा, ऊपर मेरा स्टॉप लॉस और यहाँ पे मेरा टारगेट, तो इतना छोटा स्टॉप लॉस इतना बड़ा टारगेट। अगर रिस्क रिवॉर्ड रेशियो एक one is to three, one is to five ऐसा बैठता है तो ही करना है, नहीं तो डाइवर्जेंस को छोड़ दो। अब यही चीज आप डाइवर्जेंस को फाइव मिनट चार्ट पे, पंद्रह मिनट पे चार्ट के, hourly chart, daily chart, weekly chart, monthly chart, सब पे दिखता है। अब कभी-कभी मंथली चार्ट पे आप देखोगे थ्री बार डाइवर्जेंस है, मतलब वो टॉप हो गया उसका, वो मार्केट नीचे आएगा। मंथली पे आया मतलब एक महीने दो महीने तक नीचे आएगा, मतलब उसमें बड़ा करेक्शन हो सकता है। अब डेली चार्ट पे डाइवर्जेंस दिखा मतलब छोटा करेक्शन होगा, ये और अपना और डीप में जा सकते हैं, right. So that's way we look at bullish bearish divergence in an up trend. अब उल्टा देखते हैं, नीचे के ट्रेंड में बुलिश डाइवर्जेंस देखते हैं, तो उसमें क्या हो सकता है। देखिए यहाँ पे वापस थ्री बार डाइवर्जेंस, बहुत ही powerful, three bar divergence very powerful, और ये बहुत बड़ा कैंडल कंफर्मेशन और वहां से बड़ा ट्रेंड कन्वर्ट हो गया। मतलब ये जो डाइवर्जेंस दिखता है और उसके वो भी एकदम बॉटम पे दिखता है, और उसके साथ अगर वॉल्यूम कंफर्मेशन है और वॉलिटिलिटी डाइवर्जेंस भी है, वॉलिटिलिटी डाइवर्जेंस मतलब बॉलिंजर बैंड पे, वो भी मैंने एक वीडियो बनाया, अगर आप देख सकते हो तो। सो डबल कंफर्मेशन हो जाता है। यहाँ पे एट बार डाइवर्जेंस, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, तो दोनों लो के बीच में जो डिस्टेंस है उसको नंबर ऑफ बार्स बोलते हैं, और ये हायर है ये लोअर है, मतलब ए और बी में फर्क है। यहाँ से कंफर्मेशन एक टारगेट आ गया, फिर जैसे ही और जाता है उसको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस में हम कन्वर्ट कर सकते हैं, राइट। तो ये वीकली चार्ट पे है, वीकली पे मतलब आपको टारगेट बहुत अच्छा मिलेगा और अच्छा ट्रेड मिल सकता है जो पोजिशनल हो सकता है, right. So this very very powerful in the market. यहाँ पे भी it's ten bar divergence, double bottom, double bottom और लोअर बॉटम इनफैक्ट। यहाँ पे कैंडलस्टिक भी दिख रहे हैं आपको, दिख रहा है कैंडलस्टिक के ऊपर अलग से एपिसोड्स है मेरे, तो आप वो भी देख सकते हो। तो यहाँ पे कैंडलस्टिक कंफर्मेशन, डाइवर्जेंस और ये ट्रेड पकड़ना है। अब इसको जितना प्रैक्टिस करोगे, जितना जल्दी देख, रोज के सौ चार्ट देखो, मैं हमेशा बताता हूँ अगर आपको अच्छा trader बनना है, अच्छा एनालिस्ट बनना है, और जितना एज एज समझो कि आप मेरे वन ईयर स्टूडेंट हो और ट्रेडर इन मी स्टूडेंट हो आपको, और मैंने आपको डाइवर्जेंस सिखाया, मतलब अभी आपका काम क्या है, सौ बुलिश डाइवर्जेंस, सौ बेरिश डाइवर्जेंस ढूंढ के रखो और उसको प्रैक्टिस करो। मतलब एक बार आपने सौ सौ निकाले ना, तभी आपका जो आई ब्रेन कोऑर्डिनेशन है वो ठीक हो जाएगा, फिर आप तुरंत स्पॉट कर सकते हो अरे यहाँ पे डाइवर्जेंस है, अभी आपको ढूंढना पड़ेगा कि कहाँ है, राइट। सो That's how it works. यहाँ पे देखो बुलिश डाइवर्जेंस और यहाँ पे, अ, मल्टीपल डाइवर्जेंस सब जगह पे दिखेंगे। तो ये डाइवर्जेंस है, वैसे ही बुलिश और बेरिश डाइवर्जेंस होता है, वैसे एक रिवर्स डाइवर्जेंस भी होता है और उसमें positive reverse divergence, negative reverse divergence होता है, जिसको बोलते हैं पीआरडी एनआरडी। उसका बहुत ही एक बढ़िया वीडियो है, अ, ऑलमोस्ट, uh, 45 मिनट्स का है, वो बहुत टाइम पहले किया था, इंग्लिश चैनल पे है, उसको आप नीचे मैं लिंक लगा दूंगा, आप देख सकते हो, ढूंढ सकते हो रिवर्स डाइवर्जेंस, उससे आपको और भी क्लैरिटी मिलेगा। सो डाइवर्जेंस और रिवर्स डाइवर्जेंस, ये दोनों को अगर अच्छे से समझ लिया तो आपको ट्रेंड फॉलोइंग, मतलब रिवर्स डाइवर्जेंस ट्रेंड फॉलोइंग करता है और नॉर्मल डाइवर्जेंस कॉन्ट्रा ट्रेड करता है। ये दोनों अगर अच्छे से समझ लिए, मतलब आपने RSI में एक 20% 15% समझ लिया है। आज का कार्यक्रम जो होगा वो बहुत ही स्पेशल है क्योंकि वो मेरा फेवरेट है और हम आज बात करेंगे RSI, RSI के Range Shift की, राइट। शायद मैंने पहले के कुछ एपिसोड्स में भी इसको कवर किया, लेकिन हमारे जो नए फॉलोअर्स और सब्सक्राइबर्स हैं उनके लिए ये जो मेरा स्पेशल RSI है वो आपको समझना बहुत जरूरी है, क्योंकि जितने भी वीडियोस मैं करता हूँ Tuesday technical talk, weekly market update, वहां पे हम RSI की जरूर बात करते हैं। तो चलिए देखते हैं कि ये Range Shift क्या होता है और कितना आसान हो जाएगा। इसको अगर आपने एक बार समझ लिया तो पूरे मार्केट को समझना बहुत आसान हो जाता है, आपको क्लियरली पता चल जाएगा कि ट्रेंड अप है, डाउन है या साइडवेज है। Let's talk about RSI range shift. So Tuesday technical talk और उसके अंदर पहले हम अनकन्वेंशनल RSI, ज्यादातर जो वीडियोस और ज्यादातर वेबसाइट्स पे आप देखोगे कि RSI 70-30 का बात, बात की जाती है, दैट्स द कन्वेंशनल वन। ये अनकन्वेंशनल क्या है कि जहां पे RSI तीन हिस्सों में डिवाइड की जाती है, 0, 40, 60 और 100। 40 के नीचे है तो बेरिश, 40 60 के बीच में है तो साइडवेज और 60 के ऊपर है तो बुलिश। ये आपने मेरे ख्याल से मेरे अगर मेरे वीडियोस देख रहे हो तो कम से कम 1000 बार सुना होगा ये, और जितना ज्यादा सुनोगे उतना ज्यादा स्ट्रांग होते जाएगा, क्योंकि मैं वही मानता हूं कि गो डीप not broad और एक ही स्ट्रेटेजी को मास्टर करके आगे चले। तो अब आप देखोगे कि 60 के ऊपर है बुलिश, RSI 60 के ऊपर है तो बुलिश है, 40 60 के बीच में होगा तो साइडवेज होगा, जैसे ये भी बुलिश है 60 के ऊपर। अभी फिर डेली चार्ट हो, वीकली चार्ट हो, मंथली चार्ट हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, right. So all this are bullish upside signals. Now when RSI is between 40 60 the markets are sideways. इसमें क्या करना है, हमको कुछ भी नहीं करना है, हमको वेट करना है, वेट फॉर द ब्रेकआउट। और इसमें हम ऑप्शन राइटिंग कर सकते हैं चाहिए तो, जैसे इसमें भी कर सकते हैं, राइट। और डाउन ट्रेंड में होगा तो RSI 40 के नीचे होगा, जैसे, अ, स्ट्रॉन्ग डाउन, वहां पे शॉर्ट कर सकते हो, ऑप्शन भी खरीद सकते हो। So this is below 40। तो तीनों ट्रेंड को हमने आसानी से समझ लिया, बहुत ही सिंपल है। आप कोई भी टाइम फ्रेम पे ट्रेड करो, इसको आप यूज कर सकते हो, राइट। तो ये जो ओवरऑल जो Range Shift है, अब ये एक ट्रेंड से दूसरे ट्रेंड में कैसे शिफ्ट होता है उसको बोलते हैं range shift, RSI range shift. और वो मैं एग्जांपल आपको दिखाना चाहता हूं। अगर बुलिश रेंज शिफ्ट है तो अगर समझो मार्केट 40 के नीचे है, फिर 40 के ऊपर जाएगा और फिर 40 पे सपोर्ट लेगा, उसको बोलते हैं बुलिश रेंज शिफ्ट, राइट। जैसे यहाँ पे पिक्चर में दिख रहा है। तो मैं कुछ एग्जांपल्स आपको दिखाऊंगा। मतलब वो 40 पे सपोर्ट ले रहा है, मतलब मार्केट को बोल रहा है कि अब मैं नीचे नहीं जाऊंगा, मुझे खरीदो आप, right. So that's where you understand this range shift, जहां पे एरो मार्क किया है। इसके पहले आप देखोगे कि RSI 40 के नीचे है, लेकिन अभी वो 40 पे सपोर्ट ले रहा है। सेम वे यहाँ पे RSI 40 के नीचे और RSI 40 पे सपोर्ट ले रहा है। मतलब आप देखोगे कि जो तीसरा बॉटम है, ती-, ट्रिपल बॉटम है, तीसरा बॉटम 40 के नीचे नहीं जा रहा है और वो हमारा सबसे लो रिस्क एंट्री हो जाता है। Isn't it very simple strategy, right? ये पूरा कॉन्सेप्ट एकदम सिंपल है। इसको आप आवरली पे भी देखोगे तो जैसे देखो 40 के नीचे और 40 पे सपोर्ट, और दोनों लेवल्स ऑलमोस्ट सेम है, डबल बॉटम जैसा ही है, डब्ल्यू पैटर्न, लेकिन एक 40 के नीचे है, एक 40 के ऊपर सपोर्ट ले रहा है, राइट। और वैसे यहाँ पे भी देखो, एक 40 पे सपोर्ट लेने के बाद उसने ट्रेंड को बदला और फिर क्या ट्रेंड पकड़ा उसने, 1400 पॉइंट, 15 मिनट के चार्ट पे बैंक निफ्टी में 1400 पॉइंट का मूव हुआ, right. So this is where you understand RSI from a very very simple, uh, thing. अब उसी तरह से बेरिश रेंज शिफ्ट भी होता है। बेरिश रेंज शिफ्ट पे क्या होता है, जब RSI 60 के ऊपर है और वो बाद में 60 से नीचे जाता है और 60 को रेजिस्ट करता है, मतलब 60 के ऊपर नहीं जा रहा है, मतलब अभी वो मार्केट को बोल रहा है कि, और हमको बोल रहा है कि मैं ऊपर नहीं जाऊंगा, अब मैं बेरिश हो रहा हूं, और वहां पे हमको शॉर्ट करना है, एग्जिट करना है। And that is where you can see some examples here. RSI 60 resistance, RSI 60 resistance, कितना सिंपल सिग्नल मिलता है हमको। फिर डेली चार्ट हो, वीकली चार्ट हो, आवरली चार्ट हो, मंथली चार्ट हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। You can use this on any and every time frame for RSI range shift. यहाँ पे भी बहुत सटल साइंस होती है, बहुत कभी-कभी दिखती नहीं है, लेकिन ध्यान से देखोगे तो आपको समझ में आए, जितना ज्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना आपके लिए अच्छा हो जाएगा। सो 60 Resistance on RSI, right. आप 15 मिनट के चार्ट पे वहां से देखो क्या ट्रेंड नीचे की तरफ बढ़, लेकिन हमको सिग्नल कहां पे मिला, हमारी सिग्नल की शुरुआत कहां से हुई वो आपको देखना। अब ओवरऑल अगर मार्केट बुलिश है तो 40-80 का रेंज पकड़ेगा, और अगर, अगर मार्केट बहुत बुलिश है तो 60-80 का रेंज पकड़ेगा। अगर मार्केट डाउन ट्रेंड में है तो वो 60-20 का रेंज पकड़ेगा। अगर बहुत बेरिश है, स्ट्रॉन्ग डाउन ट्रेंड, तो 40-20 का ट्रेंड रेंज पकड़ेगा। और अगर मार्केट साइडवेज है तो वो 40-60 के बीच में ही रहेगा, राइट। तो इतना सिंपल सिस्टम जिसके ऊपर मैंने अपना पूरा करियर खड़ा किया है। जैसे विशाल मलकान जो भी जाने जाते हैं, Malkansview is about RSI, but एक ही चीज है, 15 साल से प्रैक्टिस कर रहा हूं RSI को। Go deep not broad, one coach one approach, right. और फिर RSI को फिर आप शॉर्ट टर्म में यूज करो, लॉन्ग टर्म में यूज करो, मीडियम टर्म में यूज करो, ऑप्शंस में यूज करो, कमोडिटी में यूज करो, करेंसी में यूज करो, सब जगह पे RSI हम यूज कर सकते हैं, right. Long term trade, short intraday trades में भी कर सकते हैं। अब मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कुछ एग्जांपल्स करंट मार्केट में। करंट मार्केट में आप देखोगे कहाँ कहाँ पे RSI आपको देखने को मिल रहा है, जहाँ पे रेंज शिफ्ट हो रहा है। तो चलिए देखते हैं। अ, यहाँ पे जो समझो चार्ट है मेरे पास, ये वाला बैंक निफ्टी का चार्ट है डेली पे। अब उसका ये हमने कब से ट्रेड लिया था, अ, 29 मई को, 29 मार्च को जब हमारा लाइव इवेंट हुआ था बॉम्बे में, तब हमने ट्रेड लिया था, विच वाज अराउंड 39,700। वो ट्रेड अभी हमारा अभी भी चल रहा है, कुछ कुछ लोगों ने एग्जिट किया अराउंड थ्री थाउजेंड, फोर्टी थ्री थाउजेंड, तीन हजार पॉइंट। अब यहाँ पे आप सिंपल रेंज शिफ्ट देख रहे हो, ये वाला, this is range shift, bullish range shift. अब मैं आपको और कुछ रेंज शिफ्ट दिखाता हूँ, जैसे चलिए आपको स्टॉक्स दिखा दूं, अ, अ, वीकली चार्ट पे बजाज फिनसर्व, राइट। ये सब प्रैक्टिस का काम है, फिर प्रैक्टिस नहीं करोगे तो नहीं समझ में आएगा। So you can look at this range shift on the weekly chart, see this, कितना आपको क्लियरली समझ में आ रहा है कि ये अब ऊपर की तरफ रेंज शिफ्ट कर रहा है। यहाँ पे रेंज शिफ्ट, सी दिस, स्पॉटी पे सपोर्ट, और यहाँ पे आप पहले भी देखोगे तो ये बेरिश रेंज शिफ्ट हो गया दो बार, राइट। सो दैट इज, यहाँ पे बुलिश रेंज शिफ्ट हो गया। See, it's all about practice, right. So let's see more charts. जितने चार्ट्स ज्यादा देखोगे उतना अच्छा है आपके लिए। Let's look at Aarti Industries. Yes, so Aarti Industries में अभी अभी रेंज शिफ्ट हो रहा है। देखो, this is, this is the week where we can see range shift is happening right now. Perfect. अब यहाँ से मतलब ये बता रहा है कि अभी मैं डाउन ट्रेंड में नहीं हूं, मुझे ऊपर जाना है। एटलीस्ट अगर मुझे डाउन ट्रेंड में नहीं हो तो उतना तो पता चल गया कि अभी नीचे नहीं जाएगा, तो we can write puts also, right. Simple, जितना दिमाग चलाओगे उतना इसमें नए नए आइडियाज आ सकते हैं। यहाँ पे भी रेंज शिफ्ट हो रहा है, 640 सपोर्ट, राइट। यहाँ पे भी हुआ था पहले। So that is your bullish range shift. अब हमको नेगेटिव रेंज शिफ्ट या बेरिश रेंज शिफ्ट देखना है तो कहाँ पे देखेंगे? लेट्स सी, आज के तारीख में आज ही कुछ मैंने देखा था, अ, पीएफसी में, एक्चुअली इसमें मेरी पोजीशन भी थी और मैंने जैसे ही रेंज शिफ्ट देखा मैंने बोला इसको एग्जिट कर दो। ये ब्रेकआउट हो रहा था लेकिन वापस अटक गया, सो ये बेरिश रेंज शिफ्ट हो गया, सो इसको निकाल दिया हमने। तो दैट्स सिंपल इट इज। आपको हमेशा जब रेंज शिफ्ट के टाइम पे करोगे ना तो आपको बहुत जल्दी एग्जिट एंट्री मिल जाएगी ऊपर के भाव में या नीचे के भाव में। अगर शॉर्ट सेल कर रहे हो तो ऊपर के भाव में और बेच रहे हो तो नीचे के भाव में, राइट। सो यहाँ पे देख रहे हो, अ, range shift on the daily chart. Let's see on the other chart also, like Hindalco. So if you want to exit on time, exit at the proper this thing, then you can look at this exits properly. अब ये कभी-कभी एग्जैक्ट 100% आपको 0, uh, 60 या 40 नहीं फॉलो करेगा, जहां पे यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है। See, this is a failure of a range shift. यहाँ पे रेंज शिफ्ट होके फिर से ऊपर निकल गया, अब वापस रेंज शिफ्ट करने की कोशिश कर रहा है, right. So let's look at, uh, Jindal Steel.
This is range shift happening. बहुत सटल सिग्नल्स मिल रहे हैं हमको। यहाँ पे भी रेंज शिफ्ट हुई थी। See, this is how simple it is. तो अगर आपको ये video अच्छा लग रहा है, ये एकदम बेसिक कॉन्सेप्ट है लेकिन बहुत पावरफुल कॉन्सेप्ट है और इसी को लेके हम आगे बहुत सारा कुछ कर सकते हैं। तो डेफिनेटली इस video को शेयर करें और लाइक करें, सब्सक्राइब करें ये चैनल को, और इस तरह के बहुत सारे वीडियोस मैं लेके आने वाला हूँ। अगले दो हफ्ते में इंडिया में नहीं हूँ, लेकिन मैं आपके लिए अच्छे से कॉन्सेप्ट रिकॉर्ड करके जाऊंगा ट्यूसडे टेक्निकल टॉक के लिए। मतलब मेरे को अपना रिकॉर्ड ब्रेक नहीं करना है, इतने पांच साल से एक भी ट्यूसडे टेक्निकल टॉक ब्रेक नहीं हुआ है। सो आप वो, वो परंपरा हम जारी रखेंगे। और डेफिनेटली नीचे कमेंट में बताएं कि क्या सीखा आपने और क्या सीखना चाहते हो अगले video में, ताकि मैं अगली बार या इसी तरह का video लेके आऊं। RSI range shift is very, very powerful and very, very simple. Go and practice 100 charts a day and then you'll become a master, right? One coach, one approach. आज का टॉपिक है Moving Average. Moving Average एक बहुत ही सिंपल टूल है और मेरे हिसाब से बहुत ही पावरफुल टूल है जो आप टेक्निकल एनालिसिस में यूज कर सकते हो, राइट। सो चलिए देखते हैं Moving Average. आपने देखा होगा कि कौन से कौन से तरह के Moving Average होते हैं। एक होता है एक सिंपल Moving Average, होता है exponential Moving Average, weighted Moving Average. अब हम ज्यादातर सिंपल Moving Average करते हैं। ऐसे भी आप जानते हो कि Malkansview stands for simplicity और हम हर चीज में सिंपल थिंग यूज करेंगे। तो Moving Average एक, एक एवरेज होता है, जैसे आप लास्ट 10 दिन का, 20 दिन का, 25 दिन का क्लोजिंग प्राइस पे आप एवरेज निकालो। आपने सुना होगा सबसे फेवरेट और फेमस Moving Average जो है 200 डे Moving Average, उसके बाद 100 Moving Average और 50 Moving Average, ये स्टैंडर्ड है। और उसमें आप अगर इसको आपको बेंचमार्क बनाना है तो 50 Moving Average is short term, 100 Moving Average is medium term और 200 Moving Average is long term, right? If you want to take that as a benchmark. So let's talk about Moving Average में तीन चीज बहुत इंपॉर्टेंट होती है। एक है उसका एंगल, एंगल कैसे जा रहा है, कभी-कभी फ्लैट जा रहा है, कभी ऊपर जा रहा है, कभी नीचे जा रहा है। दूसरा है उसका लेंथ, मतलब 20 दिन का यूज कर रहे हो, 50 दिन का यूज कर रहे हो, 100 दिन का यूज कर रहे हो, 200 दिन का यूज कर रहे हो। और तीसरा है कि वो कितनी बार टेस्ट हो चुका है, मतलब वो कितनी बार सपोर्ट का काम कर रहा है या कितनी बार Resistance का काम कर रहा है। अगर आपको याद होगा कि यही तीन चीज ट्रेंड लाइन में भी होती है। ट्रेंड लाइन का video जाके चेक कर लो ट्यूसडे टेक्निकल टॉक पे। तो ये ट्रेंड लाइन क्या है, स्ट्रेट लाइन होती है, ये कर्व्ड लाइन होती है। दोनों का काम एक ही है, सपोर्ट Resistance देना और ट्रेंड चेंज को हमको बताना कि कब ट्रेंड चेंज हो रही है, right. So let's talk about simple Moving Average where you see ascending Moving Average. इसका जो एंगल है ऊपर की तरफ जा रहा है, right? That's called ascending. That means the trend is up and markets are going up and mostly the price is above Moving Average. Then we look at descending trend, trend line, मतलब मार्केट नीचे की तरफ जा रहा है और there is a strong downtrend in the market. और आप देख रहे हो कि अगर ऊपर भी मार्केट क्रॉस होता है फिर से वापस नीचे आ जाता है क्योंकि उसका एंगल नीचे जा रहा है, right. Then again look at this Moving Average as support. अब आप देखो कि यही Moving Average 1 2 3 4 5 6 बार उसने सपोर्ट का काम किया।
मतलब ये बहुत स्ट्रॉन्ग Moving Average है। कौन सा Moving Average आपने गेस करना है? 20 Moving Average. 20 Moving Average, 20 दिन का Moving Average, 20 period Moving Average is the most powerful tool in technical analysis. मतलब RSI से भी ऊपर, बॉलिंजर से भी ऊपर, ADX से भी ऊपर, सबके ऊपर मेरे लिए 20 Moving Average बहुत ही पावरफुल है। अगर आप उसको समझ में आ जाएगा, स्पेशली अगर आप शॉर्ट टर्म trading करते हो तो 20 Moving Average जैसा कुछ भी नहीं है, राइट। तो थोड़ा Moving Average पे ज्यादा ध्यान दो तो आपका trading और इंप्रूव हो सकता है, और ये एकदम बेसिक है, राइट। यहाँ पे देखो कितनी बार टच हो रहा है, 1 2 3 4 5 बार टच हो रहा है, मतलब ये Moving Average बहुत स्ट्रांग है। और जब ये Moving Average क्रॉस हो जाएगा तब इसका Trend चेंज हो जाएगा, right. So that's again you can look at this points, 1 then 2 3 4 5, बीच में एक साइडवेज कंसोलिडेशन हो गया है, राइट। सो Moving Average क्या है कि प्राइस के पीछे पीछे चलता है, इसको बोलते हैं लैगिंग इंडिकेटर। लैगिंग मतलब पीछे पीछे जा रहा है। तो जब मार्केट साइडवेज होता है, चॉपी होता है, तो Moving Average आपको चॉपी देगा, आपको Trend, ट्रेड विपसॉज होंगे, स्टॉप लॉसेज होंगे। बट जब Trend पकड़ता है तो Moving Average जैसा कोई other, there are, there are no other tool like Moving Average, right. Now let's look at weekly chart पे भी बहुत बार सपोर्ट लिया इसने, 1 2 3 4 बार सपोर्ट लिया। वैसे ही आप इसको अगर RSI से साथ कंबाइन करोगे तो जब जब उसने R S, uh, price, uh, Moving Average पे सपोर्ट लिया तब तक उसने RSI 60 पे भी सपोर्ट लिया। हमारा फेमस, uh, ABCT में हम लोग फेमस सिस्टम करते हैं, सिस्टम 1, जो Moving Average और RSI का कॉम्बिनेशन है। अगर आपने अभी तक ABCT अटेंड नहीं किया है तो नेक्स्ट वाला जब भी हो रहा है चेक कर लेना, नीचे टिकट्स के बारे में डिटेल्स होगी, right? Then there is a downtrend where you see this is the touch points which are touching on Moving Average, which is working as a resistance. मतलब आप इसको सपोर्ट Resistance के हिसाब से भी ट्रेड कर सकते हो, like Trendlines, right? So more and more examples, more about practice. इसमें मेरे हिसाब से कोई वेटेड, कोई एक्सपोनेंशियल यूज करने की जरूरत नहीं है। सबसे पावरफुल 20 है और रेफरेंस के हिसाब से आप 50, 100 और 200 को देख सकते हो Trend को आइडेंटिफाई करने के लिए। But 20 simple Moving Average, whether use on 5 minute chart, 15 minute chart, 20 minute chart, daily, weekly और monthly chart is the best Moving Average ever, right? Let's look at this again. There are some resistances on this. More and more chart practice you need. मतलब आपके चार्ट पे जो अगर आपने मेरे कोई भी वीडियोस देखे होंगे उसमें यूजुअली मेरे स्क्रीन पे क्या दिखेगा आपको? RSI दिखेगा, आपको बॉलिंजर बैंड दिखेगा और 20 Moving Average दिखेगा। 20 Moving Average also the centre band of Bollinger Band. मतलब ये तीन चीज मेरे लिए काफी है ट्रेड करने के लिए। Of course the charts would be candlestick patterns, right? Then we have, uh, where we have an important Moving Average that breaks and then the trend changes. That's a trend reversal, right? Trend reversal में convert हो जाएगा। वीकली चार्ट पे Trend reversal यहाँ पे, और उसके बाद वही Moving Average जो सपोर्ट का काम कर रहा था वही Moving Average Resistance का काम करेगा। याद है चेंज इन पोलैरिटी मैंने अगले कुछ वीडियोस में किया था। तो चेंज इन पोलैरिटी जो पहले सपोर्ट है वो Resistance बन जाता है, जो Resistance है वो सपोर्ट बन जाता है। That way you can use this Moving Average in a very very powerful way, right? So this was a very simple video. जैसे मैं बताता हूं कि जो ट्यूसडे टेक्निकल टॉक सीरीज है, अगर आप इसको 2 बार 3 बार अच्छे से देखोगे तो आपका जो टेक्निकल एनालिसिस का बेस है बहुत ही स्ट्रांग हो जाएगा। यही सारे वीडियोस इंग्लिश में भी अवेलेबल है, अगर आपको Malkansview चैनल पे जाके चेक करोगे। और ये video को लाइक शेयर सब्सक्राइब करो। इसमें आपने क्या नया सीखा, क्या आपको आहा मोमेंट हुआ, क्या पॉपकॉर्न मोमेंट हुआ, वो आप बता सकते हो।
आज का टॉपिक है Types of trading और investing. अलग-अलग तरह के trader होते हैं, अलग-अलग तरह के इन्वेस्टर होते हैं। कौन से टाइम फ्रेम पे ट्रेड करना चाहिए और कौन से टाइम फ्रेम का चार्ट देखना चाहिए आपको, आप कौन से तरह के trader बनना चाहते हो वो भी आपको क्लैरिटी होना चाहिए। ज्यादातर लोग इसमें फंस जाते हैं, लेते हैं कि आज लिया और कल बेचना है, लेकिन बाद में वो नीचे जाता है तो वो लॉन्ग धीरे धीरे करके बोलता है थोड़े दिन के बाद बेचता हूँ, और उसमें से लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट बन जाता है। तो आपको जब पहले ट्रेड लेते हो, ट्रेड लेने के पहले पता होना चाहिए कि ये मेरा स्विंग ट्रेड है या पोजिशनल ट्रेड है या इंट्राडे ट्रेड है, मैं कौन से तरह का trader हूं, मुझे क्या जमता है, मुझ-, मेरी रिस्क एपेटाइट क्या है, मुझे कौन सा चार्ट देखना चाहिए, ये सब बातें करेंगे आज के एपिसोड में। चलिए देखते हैं क्या-क्या तरह की trading होती है। पहले होती है डे trading, जो ज्यादातर लोग बहुत ही उत्सुक होते हैं और बहुत लोगों को करना है, बट मुझे लगता है कि ये थोड़ा सा मुश्किल है। अगर trading जो पूरा गेम है उसमें सबसे मुश्किल जो है वो है डे trading या इंट्राडे trading जो बोलते हैं, क्योंकि आपको डे trading में क्या करना है, एक ही दिन के अंदर छह घंटे के अंदर, साढ़े छह घंटे के अंदर जो मार्केट चालू रहता है उसी के अंदर आपको बाय भी करना है और सेल भी करना है और प्रॉफिट भी बुक करना है, लॉस भी बुक करना है, और कभी-कभी पार्शियल प्रॉफिट पार्शियल लॉस। तो ये जो नंबर ऑफ डिसीजंस है, और ऐसा नहीं कि हम लोग एक ही ट्रेड करेंगे, हम ज्यादा ट्रेड भी कर सकते हैं। अगर तीन ट्रेड भी किए तो तीन बार बाय, तीन बाय सेल, तीन बार not to buy not to sell, अगर लेना नहीं। तो ये जो नंबर ऑफ डिसीजंस है ना, आपको बहुत सारे डिसीजंस लेने हैं, वो बढ़ जाते हैं और छह घंटे में, और वो भी इतनी सारी इंफॉर्मेशन आ रही है, इतना सारा चार्ट ऊपर नीचे हो रहा है, मार्केट ऊपर नीचे हो रहा है, तो एक ह्यूमन माइंड जो है उसके लिए शायद केपेबल नहीं है, या तो उसके लिए आपको बहुत प्रैक्टिस और बहुत डिसिप्लिन चाहिए, राइट। सो मेरा समझना है, मैं भी एक डे trader था जब मैंने शुरू किया था और अच्छे से कर रहा था, ऐसा नहीं है, बट अगर आपको पता चल जाए कि अगर दूसरे तरह के जो trading है, स्विंग है या पोजिशनल है, उसमें भी अच्छा पैसा बन सकता है, तो फिर इसको अवॉइड कर सकते हैं। अगर आपके पास कैपिटल कम है और आपको कैपिटल बनाना है और आपको इंट्राडे में ही एग्जिट करना है, तो ये पहले क-, शुरुआत के लिए ठीक है, बट आगे जाके आप स्विंग trading पे जा सकते हो। स्विंग trading, डे trading आपको पता चल गया कि एक ही दिन के अंदर बाय सेल करना। स्विंग है कि आप स्विंग करते हो और अगले चार पांच दिन तक चल सकता है, मतलब पांच से सात दिन तक, five to seven days is what swing trading is, ठीक है। ऑप्शन trading अलग ही गेम है। ऑप्शंस में दो तरह के होते हैं, एक ऑप्शन बाइंग और एक ऑप्शन सेलिंग, राइट। बाइंग होता है जब वहां पे आप पंद्रह मिनट का चार्ट, पांच मिनट का चार्ट, तो हमारी जो फे-, फेवरेट और स्पेशल strategies है, expiry level one, expiry special two, expiry special three, four, five, जो हम ऑप्शन मास्टरी में कवर करते हैं, those are buying strategies. और ऑप्शन राइटिंग strategies होती है जो ऑप्शन बेच के करते हैं, उसमें थोड़ा टाइम लगता है, that's like week, ten days, fifteen days also. तो ये अलग, आपको ऑप्शंस पहले तो समझ में आता है बेसिक्स, उसके बाद एडवांस, उसका हमारा पूरा एक ऑप्शन मास्टरी प्रोग्राम है, आप O P L dot in पे जाके चेक कर सकते हो अगर नेक्स्ट ऑप्शन मास्टरी की सीजन करनी है आपको। तो ऑप्शन trading अलग हो गया। फिर short term trading, short term trading मतलब क्या है कि मैं 15 दिन, 20 दिन, 25 दिन तक रुक सकता हूं, ऐसा नहीं है कि मुझे घाई है 5 दिन में निकलने की। इसमें आप कैश में भी कर सकते हो, फ्यूचर में भी कर सकते हो, राइट। सो ये हो गया short term trading. Trend following, ये एक अलग तरीका का ट्रेड है। इसमें क्या है कि जब सिग्नल आया तो बाय किया, सिग्नल आया तो सेल किया। अब सिग्नल आज आके कल सेल से दे सकता है और सिग्नल आज आने के बाद 6 महीने के बाद सेल दे सकता है, डिपेंडिंग आपने कौन सी ट्रेंड फॉलोइंग सिस्टम्स की है। एक मार्क कर लो, एक पॉइंट, अगर आपको कभी भी बड़ा पैसा बनाना है stock market में तो आपके पास एटलीस्ट एक ट्रेंड फॉलोइंग सिस्टम होना चाहिए। हमारा जो 1 ईयर प्रोग्राम है ट्रेडर में, हम उसमें 2 या 3 यूज करते हैं। एक तो हमारी फेवरेट है टॉप बॉटम, जो हम फ्यूचर्स के लिए यूज करते हैं, और दूसरी है हमारी कप स्ट्रैटेजी प्लस डॉन्चिन, जो हम कैश के लिए ट्रेड करते हैं, और वो पूरी ट्रेंड फॉलोइंग है। मतलब जहां से बाय हुआ है और जहां तक सेल नहीं आएगा, भले 6 महीने बाद आए, 1 महीने बाद आए, 2 साल बाद आए, तब तक बेचेंगे नहीं, और ट्रेंड फॉलोइंग से ही बड़ा पैसा बन सकता है। और ये बहुत आसान है क्योंकि इसमें कुछ प्रेडिक्ट नहीं करना है। लोगों को लगता है कि stock market में पैसा बनाने के लिए प्रेडिक्ट करना पड़ेगा कि कहां तक जाएगा, कितना जाएगा, लेकिन ट्रेंड फॉलोइंग ऐसा है जहां पे कुछ भी प्रेडिक्ट नहीं करना है, हमको खाली देखना है कि यहाँ पे बाय आया, अब ठीक है, अभी मार्केट मुझे बताएगा कभी सेल आ रहा है, चार्ट मुझे बताएगा कभी सेल आ रहा है, मैं कुछ प्रेडिक्ट नहीं करूंगा, तो इसलिए ये बहुत आसान है, राइट। और इसमें सबसे ज्यादा पैसा बनता है। बीटीएसटी, एसटीबीटी, काफी लोग ये करते हैं। बीटीएसटी मतलब buy today sell tomorrow, STBT मतलब सेल टुडे बाय टुमारो। ये 2 दिन का ट्रेड होता है। ये एक टाइम पे जब मैंने trading करियर शुरू किया था तब मेरा ये फेवरेट था। तभी मैं क्या करता था, 3:15 बजे जब मार्केट बंद होने को आता है तभी जो ट्रेंड चल रहा है वो हिसाब से स्टॉक बाय किया और मार्केट बंद हो गया। सुबह 10 बजे मार्केट खुलता था उस टाइम पे, तो तुरंत 10:15 10:30 तक खत्म कर दिया, ऊपर खुले या नीचे खुले, बीटीएसटी ट्रेड, राइट। अभी 9:15 बजे खुलता है। सो ये भी ठीक ठाक है। इसमें भी हमारी जो स्पेशल स्ट्रैटेजी है एक RSI और, अ, अ, डेली आवरली चार्ट पे, वो भी चलती है। So if you it's basically कि जो लास्ट में मोमेंटम दिखा रहा है जो स्टॉक 3:15 3:30 को, वही चांस है कि वो कल भी मोमेंटम दिखाएगा, ऊपर की तरफ या नीचे की तरफ, तो उसको बीटीएसटी एसटीबीटी बोलते हैं। Then positional trading, positional trading जो अब धीरे धीरे मैं डे ट्रेडर से बीटीएसटी ट्रेडर से ट्रेंड फॉलोइंग और पोजिशनल trading पे आ चुका हूं, क्योंकि पोजिशनल trading में बड़ा पैसा बन सकता है, ज्यादा टाइम नहीं लगता है, ज्यादा डिसीजंस नहीं लेने, एक ही पोजीशन को 3-4 महीने तक रखा है। जैसे आपने मेरे यूट्यूब पे video देखे होंगे, अ, अंबुजा सीमेंट का ट्रेड था मेरा 8 फिगर्स का, 1 करोड़ के ऊपर कुछ था, और जिंदाल स्टील का और डॉक्टर रेड्डी का, ये सब। तो ये पोजिशनल ट्रेड है, इसको आप बोलोगे मैं 3-4 महीने तक रुक सकता हूँ, और अगर फ्यूचर में करोगे तो उसका रिटर्न ज्यादा है। कैश में भी कर सकते हो। So positional trade is 3 to 4 months, 3 to 4 5 6 months तक जा सकता है। और उसके बाद हो गया लॉन्ग टर्म trading या लॉन्ग टर्म investing भी बोल सकते हैं, जो 1 साल के ऊपर जाता है, 2 साल के ऊपर जाता है। So this are the different kinds of trading. आप पहले सोच लो कि मैं इसमें से कौन से तरह का ट्रेडर बनना चाहता हूँ, और ऐसा नहीं कि कोई भी एक कर सकते हो, 2-3 भी कर सकते हो, लेकिन जब ट्रेड लेते हो उसके पहले पता चल जाना चाहिए कि ये मेरा शॉर्ट टर्म ट्रेड है और ये मेरा डे ट्रेड है और ये मेरा बीटीएसटी ट्रेड है, ये मेरा ट्रेंड फॉलोइंग है, तो मैं इसमें कुछ प्रेडिक्ट नहीं करूंगा, जो सिस्टम बोलेगा वही करूंगा। सो अगर ये क्लैरिटी आ जाएगी आपको तो आपको बहुत अच्छा और फायदा होगा और, और समझ में आएगा कि क्या करना है। अब आगे देखते हैं कि ये जो ट्रेड होते हैं उसमें चार्ट कौन सा देखना है, कौन से टाइम फ्रेम का चार्ट दिखेगा। सो, पहले डे ट्रेडिंग में है सवा नौ से साढ़े तीन के अंदर आपको ट्रेड को खत्म करना है, तो ये डे ट्रेड है। पांच और पंद्रह मिनट का चार्ट उसमें अच्छा चलता है और ये एक्टिव स्ट्रेटेजी है, मतलब आपको स्क्रीन के सामने बैठना पड़ेगा अगर आपके पास टाइम है। अगर आप बिजी हो, जॉब करते हो, बिजनेस करते हो, आप कुछ और भी करते हो, तो ये शायद मुश्किल होगा आपको करने को। या फिर आप ऐसा कर सकते हो कि पहला एक घंटा है मार्केट का या दो घंटा मैं डे ट्रेडिंग करके खत्म करता हूँ, फिर मैं अपने काम पे जाता हूँ, वो भी पॉसिबल। फिर swing trading three to four days up to five days भी जा सकते हो, उसमें सिक्सटी मिनट मतलब आवरली चार्ट और डेली चार्ट, और वो भी पूरा एक्टिव स्ट्रैटेजी है, मतलब लेकिन पूरा टाइम स्क्रीन के सामने बैठने की जरूरत नहीं, क्योंकि आपको हर दो घंटे तीन घंटे में भाव अपडेट कर सकते हो, और आजकल बहुत आसान है, फोन पे भी दिखते हैं, इतनी सारी ऐप्स है। फिर ऑप्शंस ट्रेडिंग, ये बाइंग की होंगी तो एक से सात दिन तक पांच, पंद्रह और साठ मिनट ये एक्टिव है। अगर आप मेरा एक्सपायरी लेवल वन या टू या थ्री करते हो तो आपको पांच और पंद्रह मिनट पे काम करना पड़ेगा। आप आर एस आई बेस्ड या ए डी एक्स बेस्ड जो हमारी स्ट्रैटेजी है उस पर करोगे तो सिक्सटी मिनट और डेली पे भी कर सकते हो। Then there is short term trading, ये वन मंथ तक मुझे होल्ड करना है तो उधर मैं डेली वीकली चार्ट करूंगा, थोड़ा सा पैसिव है, मतलब मुझे रोज बैठने की जरूरत नहीं है, मैंने position, it's like mini positional trade, पंद्रह बीस दिन तक मैं रुकने के लिए तैयार हूँ। तो ये मेरी डुअल बैंड स्ट्रेटेजी है, जैसे बॉलिंजर बैंड है उस पर आप काम कर सकते हो, ग्रैंडफादर फादर सन पे काम कर सकते हो। So this is day trade, short term trading. Then trend following, इसमें टाइम फ्रेम एप्लीकेबल नहीं है। क्यों? क्योंकि इसमें जब बाय आता है और सेल आता है उसके बीच में कभी दो दिन भी हो सकते हैं, दो महीने भी हो सकते हैं, दो साल भी हो सकते हैं, इसलिए मैंने यहाँ पे नॉट एप्लीकेबल। ज्यादातर ट्रेंड फॉलोइंग हम लोग डेली चार्ट पे भी करते हैं, लेकिन कोई कोई सिस्टम वीकली पे भी कर सकते हैं, और ये पूरा पैसिव है, मतलब इसके लिए आपको स्क्रीन के सामने बैठने की जरूरत नहीं, इसके साथ आप जॉब बिजनेस जो भी काम करते हो कर सकते हो, right. S T B T, B T S T दो दिन का ट्रेड है, आज लिया कल बेचा, या आज बेचा कल लिया, उसके लिए आवरली और डेली चार्ट इंपॉर्टेंट है, और ये एक्टिव स्ट्रेटेजी है, राइट। बट इसमें आपको लास्ट एक घंटा और पहले का एक घंटा काम करना है, बाकी आप बिजी हो सकते हो। और लास्ट में है positional three to up to up to three months to four months, weekly chart पे ज्यादा फोकस करेंगे, और ये भी पूरा पैसिव है जो मैंने आपके ट्रेड्स के बारे में बताया अपने जो यूट्यूब पे वीडियोस है। और लास्ट है long term trading more than a year, तो उसके लिए वीकली और मंथली, और ये पूरा पैसिव है। जैसे मेरे को लॉन्ग टर्म कैश में कुछ होल्ड करना है और, अ, रुकना है मुझे एक साल दो साल के लिए, जो हमारी कप स्ट्रैटेजी है, डॉन्चर चांस स्ट्रैटेजी है। सो ये अगर आपको क्लैरिटी मिल गया कि हाँ मेरा डे ट्रेड है तो मुझे ये चार्ट देखना है, और मेरा ऑप्शन ट्रेड है तो मुझे ये चार्ट देखना है, मेरा ट्रेंड फॉलोइंग है तो मेरे को ये चार्ट देखना है। तो कौन से तरह के ट्रेडर हो आप, कौन सी तरह की ट्रेडिंग आपको जमती है, आप क्या करना चाहते हो और आप कौन से तरह के ट्रेडर बनना चाहते हो। एक बार एक चीज को मास्टर कर लिया फिर दूसरे पे जा सकते हो, तीसरे पे जा सकते हो। सब करनी जरूरी नहीं है, ये सब करना जरूरी नहीं, पॉसिबल भी नहीं है और कंफ्यूज हो जाओगे। और एक ट्रेड कभी डे ट्रेड के लिए लिया, उसको बोला चलो अभी मैं इसको स्विंग में कन्वर्ट कर देता हूँ, कर सकते हैं, पोजीशन ऐसा ऊपर जाएगा और सिग्नल देगा तो, बट ज्यादा मिक्स एंड मैच करोगे तो कंफ्यूज हो जाओगे और वहीं पे लोग मार खाते हैं कि ये एग्जिट करने को प्रॉब्लम होता है। एंट्री तो कैसे भी कर लेते हैं लेकिन एग्जिट में प्रॉब्लम होता है। सो ये था एपिसोड जिसमें आपने देखा कि टाइप्स ऑफ ट्रेडर्स और इन्वेस्टर्स क्या होता है, कौन से चार्ट किसको क्या देखना है, कौन सी एक्टिव और कौन सी पैसिव स्ट्रैटेजी है।
आज का टॉपिक है trend following versus contra trading. बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है और ये आपको जानना बहुत ज़रूरी है कि दोनों के क्या फ़ायदे हैं और क्या, क्यों करना चाहिए और कैसे करना चाहिए। अब ट्रेंड फॉलोइंग क्या होता है? Trend following is something like जो ट्रेंड चल रहा है उसके पीछे पीछे चल रहे हैं। हम लोग कुछ प्रिडिक्ट नहीं करें कि इधर तक जाएगा या उधर तक जाएगा, हम मार्केट को फॉलो कर रहे हैं। और उस मैं आपको एक गारंटी के साथ बता सकता हूँ कि इतने साल के trading के बाद कि अगर आपके पोर्टफोलियो में, मतलब आपके जो हथियार है सारे trading के, जो भी टूल्स है, सिस्टम्स है, उसमें अगर आपके पास एक ट्रेंड फॉलोइंग सिस्टम नहीं है तो बड़ा पैसा बनाना बहुत मुश्किल है। ट्रेंड फॉलोइंग हमारी जो सबसे फेवरेट ट्रेंड फॉलोइंग सिस्टम है वो टॉप बॉटम, जो हम ट्रेडर मी प्रोग्राम में करते हैं और एक साल तक उनका सपोर्ट रहता है। दूसरी एक ट्रेंड फॉलोइंग सिस्टम है जो हम एबीसीडी में भी सिखाते हैं, it's called only RSI and moving average, simple. और ये आपको अच्छा वेल्थ क्रिएशन सिस्टम बोलते हैं ना, जो बड़ा पैसा बनाते हैं। एक होती है कि जो घर चलाए सिस्टम और एक होती है जो घर, घर को बनाए। One is income generating, one is wealth creating. So one, you should know one trend following system. There are many trend following systems, right? And contra trading क्या है? Contra trading उल्टा है, मतलब जो नीचे जा रहा है उसको हम लोग बाय कर रहे हैं, जो ऊपर जा रहा है उसको शॉर्ट कर रहे हैं। कर सकते हैं, पैसा बन सकता है, बट उसके लिए बहुत ध्यान रखना पड़ेगा। तो ये दोनों चीज में क्या समानता है, क्या फर्क है, ये बात करते हैं आगे। तो चलिए देखते हैं टूल्स यूज्ड। अगर मुझे ट्रेंड फॉलोइंग करना है तो क्या टूल्स यूज करूंगा, और जो मुझे कॉन्ट्रा ट्रेड करना है तो क्या करूंगा। ज्यादातर मैं प्राइस एक्शन, जैसे हमारी टॉप बॉटम trading सिस्टम है, खाली प्राइस पे, मतलब मेरे को RSI भी नहीं चाहिए, मेरे को कैंडलस्टिक भी नहीं चाहिए, मेरे को एडीएक्स भी नहीं चाहिए, बॉलिंजर भी नहीं चाहिए, मुझे खाली प्राइस एक्शन चाहिए, trend following. Time neutral chart, ये थोड़ा सा अलग टॉपिक है, जैसे आपने सुना होगा point and figure chart, Renko chart, Kagi chart, ये सारे टाइम न्यूट्रल चार्ट है, इससे भी ट्रेंड फॉलोइंग हो सकता है। Moving Average is simple है एकदम, मेरे कुछ वीडियोस भी है Moving Average पे, तो वो आप देख सकते हो। Moving Average पे आप ट्रेंड फॉलोइंग सिस्टम कर सकते हो। एक Moving Average होता है, कभी दो होता है, कभी तीन भी हो सकता है। RSI मेरा फेवरेट, जो हम एबीसीडी में सिखाते हैं, एक पूरा सिस्टम है जो आप खाली प्लेनली और स्पेशली कैश स्टॉक्स पे करोगे तो आपको एक अच्छा खासा रिटर्न मिलेगा, सिंपल ट्रेंड फॉलोइंग। फिर वो 200 का 2000 हो जाए या 200 का 400 या 200 का 220 हो, हमको ट्रेंड को फॉलो करना है। So these are the tools which I personally use for trend following. You may use some others also, but these are the most commonly used trend following tools. The second one is contra trading. Contra trading मतलब मार्केट के अगेंस्ट जा रहे हो, मतलब जो एकदम जोर से गिर रहा है उसको खरीदना है या जोर से बढ़ रहा है उसको शॉर्ट करना है। उसमें भी पैसा बन सकता है, बट सही टूल्स और टेक्निक्स के साथ हो सकता है। सो, एक है बॉलिंजर बैंड, जो हमारा बॉलिंजर बैंड का एक video है, उस पर आपने देखा होगा डबल बॉटम वाला, आउटसाइड इनसाइड वाला, वॉलेटिलिटी डाइवर्जेंस करके है, तो वहां से कॉन्ट्रा ट्रेंड कर सकते हो। दूसरा है एडीएक्स, जो एडीएक्स टर्न मार दे तो हम उसको कॉन्ट्रा ट्रेंड में कर सकते हैं। जैसे राइजिंग एडीएक्स के अगेंस्ट में कभी भी ट्रेड नहीं करना है, कभी हम एडीएक्स के भी बातें करेंगे, video भी करेंगे। इनफैक्ट ये हिंदी चैनल पे एडीएक्स का एक बहुत ही बेहतरीन video है, अगर आप चेक, चेक करना चाहो तो नीचे देख सकते हो, कुछ महीनों पहले लगा है, राइट। सो एडीएक्स के बेसिस पे कॉन्ट्रा ट्रेंड कर सकते हैं। RSI का डाइवर्जेंस जो होता है, अब डाइवर्जेंस में बहुत सारे व्यूज है, एक मैं ऐसा भी बोल सकता हूँ कि डाइवर्जेंस जो बाहर दिखता है और हर डाइवर्जेंस चलता नहीं है, हर डाइवर्जेंस पे आप शॉर्ट नहीं कर सकते हो या लॉन्ग नहीं कर सकते हो, आपको बहुत ध्यान रख के करना पड़ेगा और कॉन्ट्रा ट्रेड में बहुत ध्यान रखना पड़ता है क्योंकि डाइवर्जेंस होता है तो जनरली रिवर्स डाइवर्जेंस भी होता है, राइट। ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो सकता है, मैं दोनों पे वीडियो बनाऊंगा, मेरे दोनों पे वीडियो है ऑलरेडी इंग्लिश चैनल पे, बट ये एक टूल है जहां पे हम कॉन्ट्रा ट्रेडिंग कर सकते हैं, रिट्रेसमेंट्स पे कर सकते हैं, जैसे अपना गोल्डन रेशियो जो 61% रिट्रेसमेंट में आता है तो मैं वहां से बाय कर सकता हूँ, 38% पे बाय कर सकता हूँ, so that is also use for contra trading. So ये टूल्स हो गए। आप पहले तो अपने आप को पहले डिसाइड कर लो कि मुझे ट्रेंड फॉलोअर बनना है कि कॉन्ट्रा ट्रेडर बनना है, या आप दोनों भी कर सकते हो, लेकिन एक अकाउंट में ट्रेंड फॉलोइंग चल रहा है, एक अकाउंट में कॉन्ट्रा ट्रेड करता है, राइट। तो दोनों, बट एक को मास्टर करो पहले, फिर दूसरे पे जाओ, सब एक साथ करने जाओगे सब कंफ्यूजन होगा, right. Then examples of trend following मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। जैसे हमारे टॉप बॉटम सिस्टम है वो खाली प्राइस एक्शन पे, तो ये जो ट्रेंड चल रहा है उसमें जब तक चल रहा है, जब तक सेल सिग्नल नहीं मिलेगा तब तक मुझे होल्ड करना है। So that's a simple trend following system. Then moving average, जैसे क्रॉसओवर देख मैंने बताया दो Moving Average के क्रॉसओवर है, तो ये भी एक ट्रेंड फॉलोइंग सिस्टम है, right. Then we have examples of contra trade, जैसे ये डाइवर्जेंस है RSI का, यहाँ से बाय करना है मुझे, दो, दो कैंडल के बीच में divergence. Then we have outside inside, जो मैं बता रहा था इसके वीडियो है, बॉलिंजर बैंड आउटसाइड और इनसाइड, ये वॉलेटिलिटी डाइवर्जेंस। तो यहाँ से मैं कॉन्ट्रा ट्रेड कर रहा हूँ, ये ट्रेंड नीचे है, मैं कॉन्ट्रा ट्रेड में जा रहा हूँ, राइट, that way. ये रिट्रेसमेंट का है, जब 50% पे आता है तो मैं बाय करता हूँ, या 61% पे आता है तो ये ट्रेंड डाउन है, मैं उसमें कॉन्ट्रा ट्रेड कर रहा हूँ। तो ऐसे करके मैं काफी ट्रेड्स पे ले सकता हूँ। जैसे एडीएक्स, ये डाउन ट्रेंड है, एडीएक्स राइजिंग है, जैसे एडीएक्स ने टर्न मारा मैं कॉन्ट्रा ट्रेड कर सकता हूँ। कॉन्ट्रा ट्रेड मतलब मैं यहाँ पे पुट राइट भी कर सकता हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि अब ये नीचे नहीं जाएगा, right. And that's how you learn about all this trend following versus contra trend. आज का टॉपिक है एग्जिट स्ट्रैटेजी, और ये सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है एज अ ट्रेडर, क्योंकि एंट्री कोई भी कर लेता है लेकिन एग्जिट के टाइम पे वो थोड़ा सा डर जाता है, समझता नहीं है, कंफ्यूज हो जाता है, राइट। मैं खुद भी इतना कंफ्यूज होता था, बट हमने एक बार डिफाइन कर लिया कि कौन से कौन से तरह के एग्जिट strategies है, मैं कौन से तरह का ट्रेडर हूं, ये ट्रेड मैं जो ले रहा हूं वो कौन सा ट्रेड है, शॉर्ट टर्म है, मीडियम टर्म है, लॉन्ग टर्म है, इसमें मैं कौन सी एग्जिट स्ट्रैटेजी यूज करूंगा। अगर वो आपको क्लियर हो जाएगा तो आपका ट्रेडिंग बहुत ही अच्छा हो सकता है। तो चलिए देखते हैं कि एग्जिट strategies कौन से कौन से तरह की होती है, और आपको पता चलेगा कि आपको कोई भी एक यूज करना है या दो तीन को मिक्स करके भी यूज करना है, कौन से टाइम पे कौन सी एग्जिट स्ट्रैटेजी यूज करनी चाहिए। तो चलिए देखते हैं, आज का इंपॉर्टेंट वीडियो है। मैं चाहता हूं ये, आ, ये जो हिंदी चैनल है हमारा स्टार ट्रेडर, वो अभी एक लाख सब्सक्राइबर्स को क्रॉस कर रहा है, तो मैं चाहता हूं कि आप इसको और भी बढ़ावा दें और मैं और हिंदी कंटेंट प्रोड्यूस करता रहूं। अगर आपको अच्छा लग रहा है तो आप लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, कमेंट जो भी करना चाहो करें, ताकि मैं आपको और वैल्यू दे सकूं, राइट। सो चलिए देखते हैं फर्स्ट एग्जिट strategies में सबसे पहले होता है इनिशियल स्टॉप लॉस। मैं हर एक स्ट्रैटेजी, हर एक एग्जिट स्ट्रैटेजी को आपको डिटेल में समझाऊंगा। So one is initial stop loss, मतलब जब आप ट्रेड लेते हो तो क्या स्टॉप लॉस होता है। फिर ट्रेलिंग स्टॉप लॉस, ये ट्रेलिंग स्टॉप लॉस कब आएगा? जब आप प्रॉफिट में जा रहे हो तो मैं उसको ट्रेल कर रहा हूं। फिर मैं यूज करूंगा टाइम स्टॉप लॉस। ये टाइम स्टॉप लॉस कभी-कभी बहुत इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि कभी-कभी हम ट्रेड लेते हैं और कुछ होता नहीं है, ट्रेड मार्केट साइडवेज जा रहा है या स्टॉक साइडवेज जा रहा है, और स्पेशली अगर आप ऑप्शन ट्रेड कर रहे हो तो आपका, आपका कॉल पुट, कॉल पुट का प्रीमियम भी नीचे जा रहा है। So you need to have a time stop loss on certain cases. You need to have an event based stop loss. Event मतलब कुछ बड़ा रिजल्ट है, इलेक्शन है, आ, कुछ बड़ा अनाउंसमेंट है, फेड मीटिंग है, और उस टाइम पे कुछ, कुछ भी हो सकता है, तो उस टाइम पे हमको एक लेना पड़ेगा। मॉनेटरी एग्जिट, मॉनेटरी मतलब सिंपल है, मेरे को इतना पैसा मिला मैं निकलता हूँ। वो कैसे करते हैं मैं एक एक को एक्सप्लेन करूंगा। And last is psychological stop loss. So ये सारे uh, तरह के स्टॉप लॉस या एग्जिट strategies uh, हो सकती है। चलिए देखते हैं। पहला वाला जो है वो है इनिशियल स्टॉप लॉस। इनिशियल मतलब मैं जब ट्रेड लेता हूं वो मेरा स्टॉप लॉस क्या होगा। तो यूजुअली हम देखते हैं कि समझो हमने ट्रेड लिया 40 के सपोर्ट पे, ये एक एग्जाम्पल है, आप 40 के सपोर्ट पे लो, मतलब 40 मतलब of course I understand that you understand what is it 40 RSI, RSI के 40 के सपोर्ट पे बुलिश कैंडल बना, आपने एंट्री लिया, अ, उसके ऊपर और नीचे स्टॉप लॉस जो रखा है, मतलब जो आपका ट्रेड लेने का जो कारण है वो कारण निकल जाए, वो आपका इनिशियल स्टॉप लॉस। मेरा ट्रेड लेने का कारण है कि ये कैंडल बुलिश है और 40 पे सपोर्ट है। अब ये कैंडल का लो टूट जाए या 40 टूट जाए तो मेरा इनिशियल स्टॉप लॉस मतलब मेरा स्टॉप लॉस ट्रिगर होना चाहिए। अब ये एक बार मुझे पता चल गया मेरा बाय किधर है, मतलब मेरा एंट्री किधर है और मेरा स्टॉप लॉस किधर है, तो उस बेसिस पे मैं डिसाइड कर सकता हूं कि मैं कितने शेयर्स ले सकता हूं, कितने लॉट्स ले सकता हूं, कितनी क्वांटिटी ले सकता हूं। अगर ये समझो होता है दस रुपए का थिंग, दस रुपए का स्टॉप लॉस है, ये समझो पांच सौ रुपए है और ये चार सौ नब्बे रुपए है, मतलब आपको दस रुपए का स्टॉप लॉस है और आपका लिमिट है दस हजार का लॉस करने का, तो आप कितने शेयर्स खरीदोगे? एक हजार शेयर, राइट। वैसे कैलकुलेशन होता है, बैकवर्ड इंटीग्रेशन बोल सकते हैं हम लोग कि ये दोनों पता चल गया, उसके बाद मुझे पता चलेगा कि मुझे कितने शेयर्स खरीदने चाहिए ताकि मुझे ज्यादा लॉस नहीं हो अगर मेरा स्टॉप लॉस ट्रिगर हुआ तो, right. So this is called initial stop loss, the reason for your entry. आपका रीजन ये है तो ये स्टॉप लॉस है। आपका रीजन ब्रेकआउट है समझो, तो ब्रेकआउट के नीचे चला गया तो स्टॉप लॉस हो जाएगा। आपका रीजन डाइवर्जेंस है तो डाइवर्जेंस निकल गया तो स्टॉप लॉस हो जाएगा। आपका रीजन बुलिश कैंडलस्टिक है और कैंडलस्टिक फेल हो गया तो स्टॉप लॉस हो जाएगा। That's called initial stop loss, right. And then it goes up. Now that's where we see that, let's say this is the actual example where we buy, put a stop loss, and then the trade goes up, right? So that's my simple trade, 40 के support पे. Then we look at another entry और initial stop loss, क्योंकि आपने breakout के ऊपर, uh, short कर रहे हैं, 60 के Resistance पे short कर रहे हो क्योंकि ये Resistance है और उसके ऊपर स्टॉप लॉस लगेगा। That's a short trade initial stop loss, और नीचे की तरफ जाएगा तो आप प्रॉफिट करोगे, राइट। सो लॉन्ग और शॉर्ट कुछ भी करो, इनिशियल स्टॉप लॉस पहले जानना बहुत जरूरी है।
सबसे बड़ी गलती लोग क्या करते हैं, मैंने भी बहुत बार की है, बहुत सालों तक की है, उसमें बहुत नुकसान हुआ है कि हम पहले ट्रेड ले लेते हैं, अरे ले लेना अभी देखते हैं बाद में चलेगा, दोपहर के बाद देखते हैं या दो बजे दो दिन के बाद देखते हैं। मतलब जब ट्रेड ले रहे हो, अगर आपने उस मोमेंट पे स्टॉप लॉस नहीं डिसाइड किया तो आप समझ लो कि आप परेशानी में आने वाले हो, राइट। ट्रेड लेने के पहले मुझे मालूम होना चाहिए कि मेरे को यहाँ पे लॉस कितने का होने वाला है, मैं किसके नीचे एग्जिट करूंगा। आपने छोड़ दिया कि बाद में देखते हैं, कल सोचते हैं, तो वो ट्रेड गलत होने वाला है, फिर आपको उसमें तकलीफ होगी, राइट। सो ये, ये हो गया stop loss, initial stop loss, जैसे यहाँ पे शॉर्ट हो रहा है, ऊपर का स्टॉप लॉस है, नीचे की तरफ टारगेट अचीव होता है, right. So that's your stop loss. Now comes the second point which is trailing stop loss. ये हमारा फेवरेट स्टॉप लॉस है क्योंकि यहाँ पे हम पैसा बना रहे हैं, right. We are already making money, so we want to protect the money. हम लोग को पैसे को बचाना है, प्रॉफिट हो रहा है उसको कैसे बचाते हैं, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस। जैसे जैसे मार्केट ऊपर जाएगा स्टॉप लॉस ऊपर ऊपर जाते जाएगा। अब उसके बहुत सारे तरीके हैं, मैं एक सिंपल तरीका आपको बता दूं। जैसे समझो यहाँ पे बाय किया मैंने, इनिशियल स्टॉप लॉस तो लगा ही दिया, अब मार्केट ऊपर जा रहा है तो मैंने एक कैंडल के नीचे लो बना दिया, तो ये मेरा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हो गया। फिर और ऊपर गया तो मैंने ट्रेलिंग स्टॉप लॉस टू कर दिया, और ऊपर कर दिया, फिर और ऊपर कर दिया। सो कैंडल बाय कैंडल भी कर सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे दिखाया। आप उसको Moving Average से भी कर सकते हैं, Moving Average अपने आप ऊपर जाएगा। आप उसको थ्री डे लो, थ्री बार लो से भी कर सकते हो, जैसे आपको चाहिए। आप परसेंटेज भी कर सकते हो कि ऊपर से दस परसेंट या तीन परसेंट नीचे आया या दो परसेंट नीचे आया, ऊपर से सौ रुपया नीचे आया तो मैं निकल जाऊंगा, right. That way you can do it. And then somewhere that fourth ये स्टॉप लॉस ट्रिगर हो गया। सो आपने धीरे धीरे ट्रेड करके आपका जो प्रॉफिट है उसको प्रोटेक्ट कर रहे हो और यहाँ पे आपने एग्जिट किया। तो that's called trailing stop loss. और ये जनरली जब आप बड़ा ट्रेड करते हो, बड़ा पोजीशन बनाते हो, तभी बहुत जरूरी होता है। कभी-कभी बहुत बड़े प्रॉफिट, आपने अभी मैंने रिसेंटली एक video किया था बैंक निफ्टी का, forty seven lakh fifty, forty seven lakh thousand, वो आप देखो वो video, उसमें आपको समझेगा कि मैंने कैसे ट्रेड को बढ़ाया। और मेरा उसमें एक तो मैंने पहले इनिशियल स्टॉप लॉस, फिर ट्रेलिंग स्टॉप लॉस, फिर मैंने मॉनेटरी एग्जिट कर दिया। मॉनेटरी में दिखाऊंगा क्या है। अगर मैं दो दिन और रुकता था तो शायद और पचास लाख बन सकते थे, क्योंकि उसके बाद और बारह सौ पॉइंट बैंक निफ्टी बढ़ गया। बट मैंने पहले से डिसाइड किया था कि ये मुझे एग्जिट करना है मॉनेटरी के हिसाब से। बट that's where, सो मेरे जो भी ट्रेड वीडियोस है ना, आप उसको देखोगे ना, बहुत सारे हैं, सेवन फिगर एट फिगर, उसमें uh, कैसे एंट्री किया, एग्जिट किया, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस किया, वो सब आपको देखने को मिलेगा, right. So let's see, here we have a breakout. यहाँ पे आपने एंट्री किया, इनिशियल स्टॉप लॉस जो ब्रेकआउट कैंडल है उसका लो है, इनिशियल स्टॉप लॉस, फिर आगे गया तो trailing stop loss one, trailing stop loss two, trailing stop loss three और फिर trigger, right. So that's the stop loss mechanism called trailing stop loss. Then we see the short side of it. Short में भी ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हो सकता है, इनिशियल स्टॉप लॉस, फिर trailing stop loss one two three, और फाइनली वहाँ पे ट्रिगर हो जाता है। सो, दोनों जगह पे लॉन्ग हो या शॉर्ट हो, once you are making money you should use trailing stop loss. आपको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस यूज करना चाहिए, राइट। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट वाला, और एक trend line break short, 1 2 3 और यहाँ पे ट्रिगर हो जाएगा, राइट। अब ट्रेलिंग स्टॉप लॉस में एक प्रॉब्लम ये होगा कि आपको कभी भी लोएस्ट भाव नहीं मिलेगा, क्योंकि वो that's not where you know it's going to go up, right. थोड़ा सा प्रॉफिट कम हो जाएगा, लेकिन इतना प्रॉफिट आपको मिला। So that's part of trailing stop loss, right. That's another one, 1 2 3 4 and triggered. Now comes the next one called time based stop loss. Time based stop loss क्या है कि अगर आप ये आपको ज्यादातर <clears throat> मैं, मैं समझता हूं कि अगर आप शॉर्ट टर्म trading करते हो, स्विंग trading करते हो, जो भी शॉर्टर रेंज के है उसमें आपके पास टाइम कम होता है, स्पेशली ऑप्शन trading करते हो या इंट्राडे trading करते हो, तो आपको एक टाइम होना चाहिए कि इसके बाद मैं निकल जाऊंगा अगर मार्केट स्टॉप लॉस भी नहीं हुआ और टारगेट भी नहीं हुआ और प्रॉफिट भी नहीं हुआ, क्योंकि वो टाइम वेस्ट हो रहा है अपना, राइट। stock market में पैसा बनाना is important, but at the same time you have to optimize return. Optimize मतलब जितना ज्यादा हो सके, और अगर ये 10 दिन तक 15 दिन तक चल नहीं रहा है तो सामने मेरा दूसरा अपॉर्चुनिटी मिस हो रहा है, मेरा कैपिटल भी ब्लॉक है, मेरा माइंड भी ब्लॉक है और मार्केट में कुछ हो नहीं रहा है, राइट। अपने को ज्यादा प्रॉब्लम यहाँ पे आता नहीं है my students, because we follow simple momentum trading which is RSI. अगर RSI 60 के ऊपर है तो ही ट्रेड करेंगे, अगर 60 के ऊपर है तो वो ऑटोमेटिकली मोमेंटम में रहता ही है। अब 40-60 के बीच में ट्रेड करोगे तभी जाके आपको लगेगा कि हाँ मेरे को टाइम स्टॉप लॉस यूज करना पड़ेगा, क्योंकि वो ब्रेकआउट होगा नहीं होगा, साइडवेज चल रहा है, तो that's where you need to use. And specially अगर आप ऑप्शन ट्रेड करते हो तो टाइम स्टॉप लॉस बिल्कुल जरूरी है। सो you should, because आपका ऑप्शन का प्रीमियम कम हो रहा है, वो भी ऑप्शन बाइंग कर रहे हो तो, राइट। तो time based stop loss is generally मैं मेरे हिसाब से मैं जो करता हूँ is between 5 to 7 candles. अगर आप आवरली पे कर रहे हो और 5-6 घंटे तक कुछ नहीं हुआ तो एग्जिट। स्विंग trading कर रहा हूँ, डेली चार्ट पे कर रहा हूँ, 5-6 दिन तक कुछ नहीं हुआ तो एग्जिट। पोजिशनल trading कर रहा हूँ और 5-6 हफ्ते तक कुछ नहीं हुआ तो एग्जिट। वैसे that's the standard benchmark for me, आपका एक दो पीछे आगे पीछे भी हो सकता है। So that's my time stop loss. जैसे यहाँ पे दिख रहा है आपको साइड, ये मैंने लॉन्ग किया यहाँ से 40 सपोर्ट पे, 5-6 दिन तक कुछ नहीं हुआ, वापस नीचे आ गया, फिर से वापस 40 सपोर्ट पे 5-6 दिन तक कुछ नहीं हुआ, नीचे आ गया। So it's not working well, so let's not waste our time on such stocks, right. Next one more example goes on forever. Like कभी कभी ऐसा फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं, ये चलता ही नहीं है, चलता ही नहीं है। और ऐसा भी होगा कि आपने टाइम स्टॉप लॉस किया और बाद में चलेगा, that's okay, you stick to the rules. As I always say, focus on the process, not on the profit, right. So now says event based stop loss. Event based क्या होता है, मतलब मार्केट में मेजर इवेंट्स, माइनर इवेंट्स होते हैं। अब उस टाइम पे समझो आपका बड़ा पोजीशन है और आपको कल मालूम है कि इलेक्शन का रिजल्ट आने वाला है। अभी इलेक्शन साल 5 साल में एक बार होता है, बट जनरली बजट है, फिर क्वार्टरली रिजल्ट्स है और फेडरल मीटिंग्स है, कुछ अनाउंसमेंट है। अभी रिसेंटली तो लॉकडाउन के अनाउंसमेंट बहुत होते रहते हैं, तो वो हिसाब से if you are event पे आ रहे हो और आपका कुछ पोजीशन है तो वो अफेक्ट कर सकता है। या तो आप इसको निकाल दो पोजीशन को, या तो आप उसको ऑप्शन से हेज कर लो, right. So let's talk about major versus minor event. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये हमारे ऑप्शन strategies में भी काम आता है, हमारे ऑप्शन मास्टरी प्रोग्राम में भी। So we talk about budget is a major, जो इवेंट्स बहुत रेयरली होते हैं वो मेजर इवेंट्स हो गए, मतलब साल में एक ही बार होता है बजट, इलेक्शन 5 साल में एक होता है, global events like Brexit, Covid, ये सब बार बार नहीं होते, लेकिन उस टाइम पे हमको बड़ा मैसिव मूवमेंट देखने को मिलता है, तो उस टाइम पे हमको इवेंट बेस्ड स्टॉप लॉस लगाना पड़ेगा। फिर सर्जिकल स्ट्राइक्स और वॉर हो गया, ये ऐसा कुछ हो गया, तो ये सारे मेजर इवेंट्स हैं। और कुछ नए भी हो सकते हैं जो हमने अभी तक कभी सुने नहीं है शायद, जैसे Covid nineteen was a new one which we heard first time in 2020, right. So ये हो गया मेजर इवेंट्स। अब माइनर इवेंट्स में क्या होता है, क्वार्टरली रिजल्ट्स जो हर क्वार्टर आता है, फिर मॉनेटरी पॉलिसी जो हर महीने आती है, और IIP data, Fed meets, government announcement, ये कुछ ना कुछ चलते रहता है। तो ये मेजर माइनर इवेंट्स है। माइनर इवेंट्स पे मैं अपनी पोजीशंस अगर थोड़ी बहुत कम करूंगा, एडजस्ट करूंगा, नहीं भी कर सकता हूँ, बट मेजर इवेंट्स पे मेरे को कुछ तो एक्शन लेना पड़ेगा। अगर मेरे पास अच्छा खासा पोजीशन है, स्पेशली अगर प्रॉफिट हो रहा है तो उसको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस या टाइम स्टॉप लॉस से मैं एग्जिट करूंगा। सो ये हो गया event based stop loss, right. <clears throat> Then monetary exits. Monetary ये short term trader you should do this, आपको करना ही पड़ेगा, आप करना ही चाहिए, राइट। उसमें क्या होता है कि you can use monetary targets. Weekly 15-20 हजार मिला, खत्म स्टोरी, ट्रेड ओवर, या दुकान बंद कर दो, बस खत्म हो गया अपना टारगेट। मंथली 75,000 1 लाख अगर आपका टारगेट है, जो भी है, this is just random numbers, it can be 20,000 for you, it can be 20 lakhs for you, doesn't matter, right. So monthly monetary targets, fix percentage target, जैसे मुझे लगा कि मेरा स्टॉक 5 टका चल गया, 2% इंट्राडे में है तो 2%, स्विंग trading है तो 4-5%, पोजिशनल ट्रेड है तो 10 से 15%, कभी-कभी 20%, ये हो गया मेरा टारगेट हो गया। जैसे मैंने बताया बैंक निफ्टी का ट्रेड है, इस, इस video के नीचे मैं बैंक निफ्टी के ट्रेड की लिंक लगाऊंगा डिस्क्रिप्शन में, तो आप वो video बिल्कुल देखें ताकि आपको पता चलेगा कि एग्जिट का क्या इंपॉर्टेंस है, right. So that's, uh, this thing. So those are the, uh, fixed percentage based trading which you should do, especially अगर आप short term trader हो तो, right? So that's, that's one thing. Then there is something called a psychological stop loss. What is psychological stop loss? कभी-कभी होता है कि पोजीशन बहुत है हमारे पास, बट सडनली घर में कुछ प्रॉब्लम हो रहा है, कुछ फैमिली इशू चल रहा है, किसी की हेल्थ अच्छी नहीं है और किसी की डेथ हो गई है, या आपको ठीक नहीं लग रहा है, आप फीवर में हो, बुखार में हो, आपको कोविड हो गया, या आप लॉकडाउन, मतलब प्रेशर है, mentally you are not strong. अगर हम देखो कि ये जो गेम हम खेल रहे हैं which is trading is a game, right, it's all about the, the numbers. And game में क्या होता है कि अगर आप फिट नहीं हो, जैसे समझो क्रिकेट में अगर आपके एक छोटी उंगली में भी फ्रैक्चर है तो you are said unfit to play because you can't bat. वैसा ही this is a mind game, ये माइंड से गेम, गेम खेलते हैं। अगर माइंड ठिकाने पे नहीं है तो आप इसको ट्रेड नहीं कर सकते हो, बराबर डिसीजन नहीं लोगे आप। क्यों? क्योंकि आपका माइंड ठिकाने पे नहीं है because of illness और any other problem, right. So at that time you think कि अभी मेरे फैमिली में इशू चल रहा है, मेरे को वो रिजॉल्व करने के बाद मैं फिर से पोजीशन बनाऊंगा, अभी मैं एग्जिट कर लेता हूँ, क्योंकि अगर प्रेशर में कुछ डिसीजन लिया वो गलत भी हो सकता है, लाखों का नुकसान हो सकता है, या जो भी आप लेवल पे ट्रेड कर रहे हो, तो साइकोलॉजिकल स्टॉप लॉस। और कभी-कभी ये भी होता है कि हम कंटिन्यूअसली ट्रेड करते हैं, राइट, बैक टू बैक रोज रोज ट्रेड करते हैं, तो थोड़ा एक बर्नआउट हो जाता है, मतलब हम फोकस नहीं कर पाते, तो उस टाइम पे भी आप साइकोलॉजिकली फिट नहीं हो, तो समझो कि आपने एक हफ्ता ब्रेक ले लिया, एक, एक दस दिन के लिए छोड़ दिया trading, कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। मैं बोलता हूं आपको, मेरे को आपको लगता है अरे दस दिन ट्रेड से कैसे ट्रेड करेंगे, कुछ नहीं होता है, मार्केट किधर भी नहीं जाएगा, ऊपर जाएगा फिर नीचे जाएगा फिर ऊपर जाएगा, आपको कुछ ना कुछ अपॉर्चुनिटी मिलेगा, बट मेंटली आप फिट नहीं हो तो आपको ट्रेड नहीं करना चाहिए, भले बाकी लोग कमाए, भले मार्केट ऊपर चला जाए। So you need to follow the psychological stop loss also. So this are the different types of stop losses which we discuss. आज का टॉपिक है Top Down Approach. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि इसके बिना तो मैं एक ट्रेड भी नहीं लूंगा। अभी आपने देखे होंगे कुछ मेरे वीडियोस जिसको मैं बोलता हूं मास्टरमाइंड। ये हमारे ट्रेडर इन मी जो प्रोग्राम है वन ईयर का, उसको मैं हर पंद्रह दिन में एक मास्टरमाइंड करता हूं। इसमें होता क्या है, अब जो, जो भी मुझे स्टॉक लेना है, भले इंट्राडे के लिए लेना है या स्विंग के लिए लेना है या पोजिशनल के लिए लेना है, उसके लिए मुझे पूरे मार्केट का जो एनालिसिस है वो क्लियर होना चाहिए। तो मैं समझता हूं कि जो, जब समझी, समझो कि हम लोग एक स्टॉक ले रहे हैं आईसीआईसीआई बैंक या कैनरा बैंक, तो ये अकेले में कुछ नहीं कर सकता है जब उसके, जब तक उसका जो सेक्टर है बैंकिंग सेक्टर वो स्ट्रांग ना हो, और वो अकेला कुछ नहीं कर सकता है जब तक मार्केट स्ट्रांग ना हो। तो जितना ये सारे तीनों चीजें स्ट्रांग होंगे, जैसे let's say we talk from top down approach, the first is market. Market मतलब निफ्टी आप या सेंसेक्स। तो निफ्टी को पूरी तरह से एनालिसिस कर लेंगे कि निफ्टी का ट्रेंड क्या है, मंथली ट्रेंड क्या है, वीकली ट्रेंड क्या है, डेली ट्रेंड क्या है, मंथली RSI क्या है, वीकली RSI क्या है, डेली RSI क्या है। तो अगर वो स्ट्रॉन्ग ट्रेंडेड है, मतलब मार्केट मेरा जो मैं बोलता हूं फोर्टी परसेंट सेक्टर है वो फोर्टी परसेंट है और स्टॉक ट्वेंटी परसेंट, मतलब फोर्टी फोर्टी ट्वेंटी वेटेज। तो अगर मार्केट स्ट्रांग है, ये वाला समझो कि मार्केट बहुत स्ट्रांग है, जैसे 2021 में वन साइडेड मार्केट था नीचे, जब कोविड क्रैश हुआ तो सात हजार से निफ्टी से लेके सत्रह हजार तक नॉन स्टॉप चला, तो मार्केट पूरी तरह से स्ट्रांग था। मंथली चार्ट सिक्सटी के ऊपर, वीकली चार्ट सिक्सटी के ऊपर, डेली चार्ट भी सिक्सटी के ऊपर, तो मंथली मार्केट स्ट्रांग हो गया। तो मैं देखूंगा कि ये मार्केट में सेक्टर कौन सा स्ट्रांग है, सेक्टर इसके साथ साथ कौन जा रहा है या इसके आगे भी जा सकता है। जैसे मेटल सेक्टर ऊपर था 2021 में, जैसे ऑटो सेक्टर भी ऊपर था, IT sector भी था, फार्मा सेक्टर भी एक टाइम तक ऊपर गया। तो ये सेक्टर मुझे जानना है कि सेक्टर के चार्ट्स भी आते हैं। आप N S India dot com पे जाओगे तो आपको कैश मतलब सेक्टर के चार्ट, जैसे निफ्टी का चार्ट होता है वैसे Nifty metal, Nifty auto, Nifty pharma, Nifty realty, Nifty PSU bank, ये सबके चार्ट्स भी होते हैं। ये सारे ट्रेड नहीं होते लेकिन सबके चार्ट्स बिल्कुल होते हैं। अब सेक्टर पता चल गया कि हाँ मार्केट ऊपर है, सेक्टर में ऑटो और फार्मा अच्छे फॉर एग्जाम्पल, तो फिर मैं ऑटो और फार्मा के अंदर के जो स्टॉक्स है उसको देखने की कोशिश करूंगा कि इसमें कौन सा स्टॉक है। तो अगर समझो ऑटो आया तो मैं देखूंगा Tata Motors, Hero Moto, Bajaj Auto, M R F, फिर Mahindra and Mahindra, Ashok Leyland, ये जितने भी ऑटो के स्टॉक्स है, ऑटो एंसिलरी के स्टॉक्स है, उसको सबका चार्ट देखूँगा और चुनूँगा जो सबसे बेस्ट है, जो सबसे ऊपर जा रहा है, जो सबसे स्ट्रॉन्ग जा रहा है, या सबका सेट, सब जिसका सेटअप सबसे स्ट्रॉन्ग है और जिसमें रिस्क रिवॉर्ड रेशियो का। तो ये जो पूरा प्रोसेस है, market strong, sector strong, stock भी स्ट्रॉन्ग है, और फिर मैं जब trading करता हूं, मतलब मेरे पीछे पावर है, मेरे पीछे जो बोलते हैं ना लहरों, बड़ा लहर, the big wave and the small wave, if the big wave is with me, मतलब बड़ी लहर मेरे साथ है और मैं भी उसके साथ तैर रहा हूं, तो मुझे आसानी से तैरना होगा। अगर लहर के अगेंस्ट जाओगे तो आपको मुश्किल होगा, आपको ज्यादा फोर्स लगाना पड़ेगा। तो इसलिए ये बहुत जरूरी है। अब 2022 में जो स्टार्टिंग ऑफ द ईयर से बता रहा हूं, जनवरी से, कि ये थोड़ा सा मुश्किल होने वाला है, क्योंकि 2021 में निफ्टी का ट्रेंड, मार्केट का जो ट्रेंड था वो स्ट्रॉन्ग था, बहुत ही ऊपर, और उसमें आप कुछ भी खरीदो ऊपर जाता है, कोई भी सेक्टर, ज्यादातर सभी सेक्टर ऊपर गए। बट 2022 का पूरा चार्ट बदल गया। निफ्टी का RSI 60 के नीचे आ गया वीकली चार्ट पे और साइडवेज हो गया, एडीएक्स नीचे टर्न मार दिया है, मतलब मार्केट का सपोर्ट निकल गया। अब मुझे अगर इसमें पैसा बनाना है तो ये दोनों चीज मुझको बिल्कुल देखनी पड़ेगी, खाली इस पे काम नहीं होगा, राइट। तो मुश्किल ही है। तो अभी आपको काम थोड़ा बढ़ जाएगा 2022 में, मेहनत थोड़ी ज्यादा बढ़ जाएगी, पेशेंस रखना पड़ेगा, कुछ महीने खराब जाएंगे जब, लेकिन अच्छा टाइम आता है तब पूरा पैसा बनाना है आपको, और कुछ शांति से, मतलब कुछ टाइम ऐसा भी होगा जब कुछ ट्रेड नहीं करना है। लेकिन हमको 2021 का आदत लगा कि हर महीने पैसा बन रहा है, हर मार्केट ऊपर जा रहा है, हर बार नया टॉप बन रहा है, तो नहीं चलेगा। तो जैसे ही मार्केट का अपना अप्रोच बढ़ता है, जैसे हम बोलते हैं कि हाईवे पे आप गाड़ी पा-, पांचवी गियर में, छठी गियर में चला रहे हो, लेकिन वो 2021 था निफ्टी जब हाईवे पे चल रहा था। अभी निफ्टी साइडवेज मार्केट में ट्रैफिक में, तो अभी आपको सेकंड थर्ड गियर में गाड़ी चलाना पड़ेगा, फिर से हाईवे पे पकड़ेगा, फिर से स्ट्रांग हो जाएगा, तो फिर से ये तीनों चीज स्ट्रांग हो जाएगी। तो ये जो प्रोसीजर है, मेरे कुछ मास्टरमाइंड वीडियोस होंगे, टॉप डाउन अप्रोच वीडियोस होंगे, आपको देखेंगे मेंबरशिप साइट में या आपके यूट्यूब चैनल पे भी, तो आप उसको देख सकते हो। कभी-कभी मैं फ्री में, फ्री प्लेटफॉर्म्स पे भी करता हूँ रेगुलरली, तो ताकि आपको भी समझने को है कि मैं क्या कर रहा हूँ, right. So that's what we need. Sector और स्टॉक का बाद में एक बार ये समझ में आ गया तो मैं देखूंगा कि कौन सा सेक्टर अच्छा चल रहा है, उसमें से बाय लिस्ट बनाऊंगा अगर स्ट्रॉन्ग मार्केट है तो, और अगर वीक मार्केट है तो मैं सेल लिस्ट बनाऊंगा कि मार्केट भी वीक है, सेक्टर भी वीक है, तो शॉर्ट करना कौन सा है, और मार्केट भी स्ट्रांग है, सेक्टर भी स्ट्रांग है, तो बाय कौन सा करना है। तो जैसे अभी समझो ये सारे स्टॉक्स, ये सारे आईटी स्टॉक्स है, ये सारे सेक्टर्स है, जैसे ऑटो में ये सारे स्टॉक्स है, PSU banks, private banks, IT sector, energy sector, telecom services. जब आप टेलीकॉम में देख, एनर्जी में देख रहे हो, बीपीसीएल, गेल, हिंद पेट्रो, सब ऑयल और गैस और पावर वाले स्टॉक्स है। आईटी में सारे इन्फोसिस, एचसीएल टेक, इन्फोस, विप्रो, टीसीएस, ये सारे स्टॉक्स है। तो पूरा मतलब पूरा एक झुंड मिलके आगे जा रहा है, तो चांसेस है कि आप सक्सेसफुल हो पाओगे, right. So this is very very simple analysis. समझो कि इस मार्केट नीचे जा रहा है, सेक्टर भी ठीक ठाक है, खाली एक अकेला स्टॉक ऊपर जा रहा है, तो उसके पास कितना पावर होगा। जा सकता है, ऐसा नहीं है कि नहीं जा सकता है, बट हम We are considered like हम लोग we are small traders, right, we are local traders, we are retailers. So हमको बड़े फोर्स के साथ जाने में आसानी होगी और, और कॉन्फिडेंस भी मिलेगा, अरे हाँ ये सेक्टर भी अच्छा है, पूरा सेक्टर ऊपर जा रहा है, मार्केट भी ऊपर जा रहा है, तो कॉन्फिडेंस अलग लेवल का हो जाता है, राइट। सो ये, अ, बाकी consumption, capital goods, realty, pharma, media, अ, फिर मेटल, सीमेंट, सब सेक्टर, कोई कोई सेक्टर के तो चार्ट्स है, कोई कोई सेक्टर के नहीं है, तो आप देख सकते हो लेटर, बट सारे स्टॉक साथ में जाने चाहिए। और जैसे फाइनेंस है, एफएमसीजी है, ये सारे स्टॉक्स भी, अ, सेक्टर्स भी है। और एक ऐसा काम कर सकते हो कि सारे सेक्टर में से जो टॉप थ्री फोर स्टॉक्स है, जैसे एफएमसीजी में ब्रिटानिया, कोलपाल, आईटीसी, लीवर को ले लिया, फाइनेंस में से दो तीन को ले लिया और एक, एक बास्केट बना लिया। बास्केट मतलब एक पचास स्टॉक का लिस्ट बन गया जिसको आप कंटिन्यूअसली ट्रैक करोगे। आप उसको, उसके ही चार्ट्स बार-बार देखते जाओगे तो क्या है कि आपको उसका कैरेक्टर समझ में आने लगेगा। एक ही स्टॉक को बार-बार देख रहे हो, जैसे हम लोग काफी बार में पूरी, अ, जिंदाल स्टील है या, अ, बैंक निफ्टी है, टाटा मोटर्स है, ये सारे स्टॉक्स हमारे फेवरेट है, तो हम उसको इतने सालों से ट्रेड करें तो उसकी जो चाल है, उसका जो मूव है वो पकड़ में आ जाता है, कैरेक्टर है, क्योंकि हर एक स्टॉक को एक particular type of people are trading, so उनका एक बिहेवियर पैटर्न है। जैसे एक आदमी को जानते हो आप पाँच साल दस साल से, उसका बिहेवियर पता चलता है, वैसे ही स्टॉक का भी पता चल सकता है। तो एक बास्केट भी बना सकते हो ये सब सारे स्टॉक्स में से। तो ये था top down approach. Top down approach मतलब ऊपर से लेके नीचे तक पूरा ग्लोबल एनालिसिस करके। अभी जब कभी-कभी तो हम लोग खाली मार्केट सेक्टर स्टॉक भी नहीं देखते, हम ग्लोबल मार्केट्स भी देखते हैं कि डाउ जोन्स क्या कर रहा है, हैंग सेंग क्या कर रहा है। कभी ऐसा इंपॉर्टेंट आता है कि हाँ यहाँ से बड़ा फॉल आएगा, यहाँ से बड़ा ऊपर जाएगा, तो वो सारे मार्केट भी देख सकते हैं। फिर हम लोग कमोडिटी मार्केट भी देखते हैं, जैसे सिल्वर, गोल्ड, कॉपर, क्रूड क्या कर रहा है। और फिर कभी-कभी बिट-, आजकल तो क्रिप्टो करेंसी भी है, तो उसके चार्ट्स भी देख सकते हैं। और मेन सबसे इंपॉर्टेंट है, एक बार आपको यूएसडी आईएनआर का भी चार्ट देखना चाहिए, ताकि क्योंकि उसका भी कनेक्शन है इंडियन मार्केट के साथ, डॉलर बढ़ता है, डॉलर नीचे आता है, तो वो भी कनेक्शन लगा सकते हैं। तो ये टॉप डाउन, ये पूरी तरह से एनालिसिस करोगे तो फिर आप भले डे ट्रेडिंग करो तो भी आपका कॉन्फिडेंस हाई रहेगा, क्योंकि मुझे मालूम है कि ये सेक्टर अच्छा है, ये स्टॉक अच्छा है, इसमें मैं लॉन्ग करके ट्रेड पैसा बना सकता हूँ। So how was it? I hope you enjoyed this long video but very powerful video. इसमें सारी चीजें जो आपको एक स्टॉक मार्केट में ट्रेडर बनने के लिए जरूरी है वो सारी ट्रेनिंग है और सारे वीडियोज है, सारे कॉन्सेप्ट्स है। अगर लगता है कि आपको कुछ समझ में नहीं आया, आपको फिर से जा सकते हो, रिवाइंड कर सकते हो, फॉरवर्ड कर सकते हो, दो बार देख सकते हो, तीन बार देख सकते हो। और अगर आपको अच्छा लगा तो इस, इस वीडियो को शेयर भी कर सकते हो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ, ताकि वो भी सीख सके। हमारा एक ही मकसद है, हर घर एक इन्वेस्टर, तभी जाके इंडिया का ग्रोथ स्टोरी टेक ऑफ होगा। So make sure you take notes, make sure you implement the strategies and start making money from right on. Thank you so much, good luck and good trading.